हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं BSA Tricky Classes. Friends, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ में आपके एसएससी, सीएचएसएल और एमटीएस एग्जाम के लिए SSC MTS 2017 के आए हुए कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आशा करेंगे आप लोग की जो क्लास है इसको आप लोग सपोर्ट करेंगे, शेयर करेंगे। तो आज की क्लास में 2018 वाले क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। 2018 के आए हुए कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन को हम डिस्कस करने वाले हैं। आशा करेंगे फ्रेंड्स आप सब लोग को क्लास है, आप लोग इसको सपोर्ट करेंगे, शेयर करेंगे, अपने क्लास में मैक्सिमम स्टूडेंट्स को लाइव लेकर के भी आएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको कोई क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले आप सब लोग अपने क्लास को एक बार शेयर ज़रूर कर दें। ओके, तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब लोग क्लास को अपने मिलकर के सपोर्ट करें, मिलकर के अपने क्लास को शेयर करें। आपका पहला प्रश्न है कि रावुरी भारद्वाज को किस भाषा क्षेत्र में काम करने के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? अच्छा प्रश्न है, बताइए। Ravuri Bharadwaj won Jnanpith award for work in which language? Option हैं आपके गुजराती, मराठी, हिंदी या तेलुगु। फटाफट से कमेंट करें। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर 4 तेलुगु, बिल्कुल सही आंसर है। क्लियर, ये तेलुगु भाषा में कार्य करने के लिए पुरस्कार मिला था, याद रखिएगा। ऑप्शन 4 हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, आरएनए का प्राथमिक कार्य होता है। बताइए फ्रेंड्स कि आरएनए का प्राथमिक कार्य क्या होता है? प्रकाश संश्लेषण, प्रोटीन बनाना, प्रतिकृति बनाना या अनुवाद करना। बताइए फ्रेंड्स आरएनए का प्रमुख कार्य क्या होता है? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट सेकंड, ठीक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों आपसे पूछा गया है इसमें आरएनए, ठीक है, आरएनए का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो प्रोटीन संश्लेषण होता है। ओके, ऑप्शन सेकंड जिनका भी आंसर आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अगला प्रश्न, उच्च सांद्रता के क्षेत्र से उसकी कम सांद्रता वाले क्षेत्र की तरफ एक कोशिका झिल्ली के माध्यम में होने वाले अणुओं के संचालन को कहते हैं। बताइए, तो प्रश्न फिर से देख लीजिए, उच्च सांद्रता के क्षेत्र से उसकी कम सांद्रता वाले क्षेत्र की तरफ एक कोशिका झिल्ली के माध्यम में होने वाले अणु के संचालन को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आपके विसरण, ऑस्मोसिस, सक्रिय आवागमन, निष्क्रिय आवागमन। बताइए। ये सक्रिय आवागमन होता है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? तो इसको सक्रिय आवागमन कहेंगे। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न, जीवाणुओं के वर्गीकरण के अध्ययन को कहा जाता है। Study of classification of organisms is known as. बताइए जीवाणुओं के वर्गीकरण के अध्ययन को क्या बोलते हैं? ऑप्शन है सर्पेटोलॉजी, वायरोलॉजी, टैक्सोमोलॉजी या फिजियोलॉजी। बताइए।
ऑप्शन थर्ड टैक्समोलॉजी, ठीक है, जीवाणुओं के वर्गीकरण के अध्ययन को टैक्समोलॉजी के नाम से जानते हैं, याद रखेंगे। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित तत्वों में से किसका सबसे कम गलना-, गलनांक है? Which of the following element has the lowest melting point? Options हैं आपके आयोडीन, लैंड, लेड, टिन या मर्क्यूरी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा, मर्क्यूरी। ठीक है, सबसे कम गलनांक किसका? मरकरी का होता है। चलिए अगला प्रश्न, सोडियम बाइकार्बोनेट का साधारण नाम, the common name of sodium bicarbonate is, तो बेकिंग सोडा, बोरेक्स, ब्लीच या एप्सम साल्ट। बताइए सोडियम बाइकार्बोनेट का साधारण नाम क्या होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number first, baking soda. ठीक है, बेकिंग सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट का साधारण नाम होता है, याद रखिएगा। क्लियर, ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपको दिया गया है, वह कंप्यूटर भाषा जो संरचित दस्तावेजों को प्रस्तुत करती है जैसे सी वी सी एस एस कहलाती है। बताइए तो उस कंप्यूटर भाषा को क्या बोलेंगे जो संरचित दस्तावेजों को प्रस्तुत करता है? ऑप्शन हैं आपके command language, machine language, markup language, ये स्टाइल शीट लैंग्वेज। बताइए तो इसको स्टाइल शीट लैंग्वेज कहेंगे। क्या बोलते हैं friends? Style sheet language. Clear, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फोर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, गणेश महोत्सव का प्रारंभ किसने किया था? Who started Ganesh festival? Mahatma Gandhi, Lokmanya Tilak, Pandit Nehru, Indira Gandhi. फटाफट से क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे हम। बताइए गणेश महोत्सव का प्रारंभ किसने किया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option second, Lokmanya Tilak. Okay, चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश में सर्वाधिक संख्या में ट्यूबवेल्स पाई गई हैं? सबसे अधिक ट्यूबवेल्स कहाँ हैं? सऊदी अरब, भारत, सऊदी अरब, अमेरिका, चीन। आसान क्वेश्चन है, ऑप्शन देख के समझ रहे होंगे आप लोग। ऑप्शन फर्स्ट, भारत में सबसे अधिक मात्रा में ट्यूबवेल्स पाए गए हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत के पूर्वी और पश्चिमी तटों में पाई जाने वाली मिट्टी, तो लाल चट्टानी, लेटेराइट, काली कपासी या एलुवियल। बताइए तो इनमें से कौन सी प्रकार की मिट्टी भारत के पूर्वी और पश्चिमी तटों में पाई जाती है? ये लेटेराइट मृदा पाई जाती है। ओके, चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से वह कौन सा मुक्त एनसाइक्लोपीडिया है जिस जिसे उसका उपयोग करने वाले लोगों ने ही आपस में मिलकर तैयार किया है? बताइए, अच्छा प्रश्न है। तो गूगल, विकिपीडिया, एनसाइक्लोपीडिया, याहू। तो कौन सा मुफ्त एनसाइक्लोपीडिया है जिसका उपयोग करने वाले लोगों ने उसको तैयार किया है?
तो ये विकिपीडिया है। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन सेकंड आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न, दोनों गोलार्धों पर दोनों गोलार्धों पर दिन और रात इन दिनों में होते हैं। बताइए, तो दिन और रात इन दोनों में बराबर होते हैं तो कौन सी डेट होती है? ऑप्शन है आपके 21 जून और 21 मार्च, 5 जुलाई और 21 सितंबर, 21 मार्च और 23 सितंबर, या 5 जून और 21 सितंबर। बताइए। ऑप्शन थर्ड 21 मार्च और 23 सितंबर। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, प्राग की राजधानी है, तो Prague is the capital of, Prague किसकी राजधानी है? बताइए प्राग किसकी राजधानी है? ऑप्शन है आपके सऊदी अरेबिया, उत्तर कोरिया, चेक गणराज्य या त्रिनिदाद और टोबागो। बताइए। चलिए ऑप्शन थर्ड चेक गणराज्य। ओके, चलिए अगला प्रश्न, शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण किसके लिए किया था? बहुत आसान प्रश्न पूछा गया था, बताइए। तो मजोनी, महबूबा, मेहजीन, महजबीन या Mumtaz. Very easy question. Taj Mahal ने मुमताज महल की स्मृति में ताजमहल का निर्माण कराया था। क्लियर, ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अगला प्रश्न, किस वर्ष शिवाजी को उत्पत्ति का ताज पहनाया गया था? बताइए। In which year Shivaji was crowned as Chhatrapati? Chhatrapati होना चाहिए। तो किस वर्ष शिवाजी को छत्रपति का ताज पहनाया गया था? आपके ऑप्शन हैं 1608, 1646, 1674 या 1710। बताइए। 1674 में। ओके, कब? तो 1674 को। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न, परमाणु रिएक्टर का आविष्कार किसने किया? Who invented the nuclear reactor? Option है आपके Enrico Pace, Adolf Gaston Eugen Fick, Sandor Fleming ये बेनोइंट फोनरोज। बताइए परमाणु रिएक्टर का आविष्कार किसने किया था? कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा एनिको पैसी। क्लियर, तो परमाणु रिएक्टर का आविष्कार एनिको पैसी द्वारा किया गया। चलिए अगला प्रश्न, अपकर्णी त्वरण और स्पारिखा त्वरण के बीच कौन सा कोण होता है? What is the angle between centripetal acceleration and tangential acceleration? बताइए। ऑप्शन है आपके 90 डिग्री, 45 डिग्री, 0 डिग्री, 0 डिग्री या 180 डिग्री। बताइए।
ऑप्शन फर्स्ट, तो 90 डिग्री का कोण बनता है उसमें। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं फटाफट से। अगला प्रश्न, रेक्टिफायर्स परिवर्तित करते हैं, रेक्टिफायर्स कन्वर्ट, तो उच्च वोल्टेज को नीचे वोल्टेज में, कम वोल्टेज को उच्च वोल्टेज में, एसी को डीसी में, डीसी को एसी में। तो रेक्टिफायर्स किसको किसमें परिवर्तित करते हैं बताइए। ये एसी को डीसी में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, तो एसी को डीसी में चेंज करते हैं। चलिए अगला प्रश्न, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की स्थापना डैश में स्थापित किया गया था। राष्ट्रवादी कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष की गई थी? आपके ऑप्शन है 1925, 1955, 1984 या 1999। बताइए। चलिए ऑप्शन नंबर 4 1999। क्लियर। तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा 4 आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, भारतीय जनता पार्टी किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? Bharatiya Janata Party is a part of which political group? Option है आपके संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, जनता परिवार या राष्ट्र परिवार। तो भारतीय जनता पार्टी किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। क्लियर, तो राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का हिस्सा है। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, हॉपमैन कप डैश से संबंधित है। Hopman cup is related to, तो हॉपमैन कप का संबंध किससे है? ऑप्शन है आपके बैडमिंटन, लॉन टेनिस, क्रिकेट या हॉकी। चलिए फ्रेंड्स बताइए हॉपमैन कप का संबंध किससे है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, लॉन टेनिस। क्लियर, तो हॉपमैन कप का संबंध किससे है? ये लॉन टेनिस से संबंधित है। ओके, चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है द आर्ग्यम द आर्ग्यूमेंटेटिव इंडियन पुस्तक किसने लिखी है, लिखी थी? Who wrote the book the argumentative Indian? The argumentative Indian पुस्तक किसने लिखा बताइए। ऑप्शंस हैं आपके अमर्त्य सेन, अनीता देसाई, अरुण शौरी या अरुंधति रॉय। बताइए द आर्गुमेंटेटिव इंडियन ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, कमेंट करें।
ऑप्शन फर्स्ट अमर्त्य सेन। ठीक है, द आर्गुमेंटेटिव इंडियन जो पुस्तक है ये अमर्त्य सेन द्वारा लिखी गई है। क्लियर, ऐसे में हमारा right answer option number first होगा। चलिए अगला प्रश्न, किस विश्व विरासत स्थल में इल्तुतमिश की कब्र है? Which world heritage site comprises of the tomb of Iltutmish? तो हुमायूं का मकबरा, महाबोधि मंदिर समूह, कुतुब मीनार, लाल किला परिसर। बताइए किस विश्व विरासत स्थल में इल्तुतमिश की कब्र है, फटाफट से बताइए। ये कुतुब मीनार में है। किसमें friends? Qutub Minar. Okay, option third जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, मैरी कॉम द्वारा प्राप्त सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। The highest civilian honour received by Mary Kom is. सर्वोच्च नागरिक सम्मान मैरी कॉम द्वारा प्राप्त कौन सा है? पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण या भारत रत्न? बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, पद्म भूषण। कौन सा सम्मान है फ्रेंड्स? या पद्म भूषण है। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन सेकंड आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, किस दवा से वेदना से राहत पाने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो किस दवा का वेदना से राहत पाने के लिए प्रयोग होता है? आपके ऑप्शंस हैं risedronate, next option tramadol, folic acid या ब्यूप्रोपियोन। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सेकंड हो जाएगा ट्रामेडोल। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन सेकंड आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, ट्रामेडोल। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, गन्ना एक प्रकार की डैश है। तो गन्ना जो है एक प्रकार का क्या है? लता, पेड़, झाड़ी या घास? बताइए गन्ना क्या है? ऑप्शन फोर घास। तो गन्ना एक प्रकार का घास है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, सामान्यतः सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक के नाम से किसे जाना जाता है? Who is commonly known as the father of microbiology? तो सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक के नाम से किसको जाना जाता है? ऑप्शन हैं आपके Robert Hooke, Antony Philip van Leeuwenhoek, Carl Linnaeus या चार्ल्स डार्विन। तो सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक के रूप में किसको जानते हैं बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, Antony von Philip Leeuwen von sorry Antony Philip von Leeuwenhoek. Okay, जिनका भी आंसर ऑप्शन सेकंड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे संश्लेषित रबर कहते हैं? Which of the following is a synthetic rubber? Synthetic या संश्लेषित रबड़ किसको कहा जाता है? ऑप्शन है आपके लियोप्रिन, मोनोप्रिन, नियोप्रिन या एसोप्रिन। बताइए संश्लेषित रबड़ किसको कहा जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन थर्ड हो जाएगा नियोप्रिन। ओके, तो नियोप्रिन को संश्लेषित रबर कहा जाता है। ओके, ऑप्शन थर्ड जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है NaCl होता है, NaCl क्या होता है? ऑप्शन है आपके अध्रुवीय बंध, नेक्स्ट ऑप्शन ध्रुवीय संयो-, संयोजी आबंध, धात्विक बंध या आयनिक बंध। बताइए NaCl क्या होता है, कमेंट करें। ये आयनिक बंध होता है। क्या होता है? आयनिक बंध। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फोर आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से क्या एक किलोबाइट के तुल्य होता है? Which of the following is equivalent to one kilobyte? Option है आपके 128 बाइट, 256 बाइट, 512 बाइट, 1024 बाइट। बताइए तो एक किलोबाइट के तुल्य क्या होता है? ऑप्शन फोर 1024 बाइट। क्या होता है? तो एक केबी किसके बराबर होता है? 1024 बाइट के बराबर। चलिए अगला प्रश्न है, मराठी की शासकीय भाषा है। मराठी की शासकीय भाषा क्या है? मराठी किसकी शासकीय भाषा है? ऑप्शन है आपके चंडीगढ़, दादरा और नगर हवेली, दमन और दीव या दिल्ली। तो मराठी की, मराठी जो है किसकी शासकीय भाषा है? कमेंट करें। चलिए तो दादरा और नगर हवेली की शासकीय भाषा है। ओके, ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो दादरा और नगर हवेली की शासकीय भाषा है। चलिए अगला प्रश्न, यदि निम्नलिखित बयानों में से कौन सा गलत है? यदि संसाधन असीमित थे, which of the following statement is incorrect if resources were unlimited. पहला दिया कि अभी भी कमी होगी और अवसर लागत होगी, अभी भी कमी होगी लेकिन कोई अवसर लागत नहीं होगी, कोई कमी नहीं होगी लेकिन अवसर लागत होगी, ना तो कमी होगी और ना ही अवसर लागत होगी। तो इनमें से कौन सा बयान गलत है बताइए। इस क्वेश्चन का right answer option number third हो जाएगा, कोई कमी नहीं होगी लेकिन अवसर लागत होगी। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, जलीय जीवाणुओं का खाद्य स्रोत है। For the aquatic organisms the source of food is. जलीय जीवाणुओं का खाद्य स्रोत क्या है? ऑप्शंस हैं आपके फाइटोप्लैंक्टन, समुद्री शैवाल, एक्वाप्लैंक्टन या जूप्लैंक्टन। तो जलीय जीवाणुओं का खाद्य स्रोत क्या होता है? कमेंट करेंगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, phytoplankton. Clear, option first phytoplankton. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, हीमोग्लोबिन की निम्न में से किसके साथ उच्चतम समानता है? Haemoglobin has the highest affinity with which of the following. तो हीमोग्लोबिन की किसके साथ उच्चतम समानता है बताइए। S O two, C O two, C O या एन ओ टू, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, C O. Okay, option third जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, लेना नदी किस देश से होकर बहती है? The Lena river flows to which country. तो लेना नदी किस देश से होकर बहती है? ऑप्शन हैं आपके चीन, यूएसए, रशिया या ब्राजील, बताइए। ओके, ऑप्शन थर्ड जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। तो लेना नदी रशिया, रूस से होकर बहती है। चलिए अगला प्रश्न, मंगल ग्रह सूर्य से स्थान पर होता है। तो मंगल ग्रह सूर्य से किस स्थान पर होता है? दूसरे, चौथे, छठवें या आठवें, बताइए।
ये सूर्य से चौथे स्थान पर होता है, ऑप्शन सेकंड। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, अलकनंदा नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? Which country sorry which city is located on the bank of river Alaknanda? तो अलकनंदा नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? ऑप्शन है आपके बद्रीनाथ, अयोध्या, इलाहाबाद या लखनऊ। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा बद्रीनाथ। क्लियर, तो अलकनंदा नदी के तट पर बद्रीनाथ स्थित है। चलिए अगला प्रश्न है, कलिंग का युद्ध किस वर्ष हुआ था? The Kalinga war Kalinga war was fought in the year. तो सोलह सौ चार बीसी, दो सौ इकसठ बीसी, सत्रह सौ इकतीस एडी, ग्यारह सौ तेरह एडी। बताइए। तो कलिंग का युद्ध दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था, टू सिक्सटी वन बीसी। ओके, तो ऑप्शन सेकंड जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न है कि किस संघ का गठन, राष्ट्र संघ का गठन किस युद्ध के अंत में किया गया था? The League of Nation was formed at which of the following? बताइए। तो राष्ट्र संघ का जो गठन है किस वर्ष, किस युद्ध के बाद अंत में किया गया था? ऑप्शन है आपके विश्व युद्ध प्रथम, विश्व युद्ध द्वितीय, खाड़ी युद्ध प्रथम या खाड़ी युद्ध द्वितीय। बताइए। ये प्रथम विश्व युद्ध के दौरान राष्ट्र संघ का गठन किया गया था। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, उद्विकास का सिद्धांत किसने विकसित किया? वो developed the theory of evolution. तो उद्विकास का सिद्धांत किसने विकसित किया? चार्ल्स डार्विन, आयोजक, प्रणव मिस्त्री, गैलीलियो गैलीली। बताइए उद्विकास का सिद्धांत किसने विकसित किया था? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number first, Charles Darwin. Clear, उद्विकास का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन ने विकसित किया था। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चार्ल्स डार्विन। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी दूरी की एक, एक इकाई नहीं है? Which of the following is not a unit of distance? तो इनमें से दूरी की इकाई कौन सी नहीं है? ऑप्शन है कि प्रकाश वर्ष, नेक्स्ट ऑप्शन लॉन्ग सेक, खगोलीय इकाई या पारसेक। तो दूरी की इकाई इनमें से कौन सी नहीं है बताइए। ऑप्शन थर्ड खगोलीय इकाई। ओके, तो इनमें से कौन दूरी की इकाई नहीं है? तो एक सेकंड, लॉन्ग सेक नहीं होता है। क्लियर, ऑप्शन सेकंड इसमें हमारा सही हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, एक लिफ्ट जो एक समान वेग के साथ नीचे जा रही है उसमें किसी व्यक्ति का स्पष्ट वजन, the apparent weight of a person in a lift which is moving down from uniform acceleration is. तो एक लिफ्ट जो समान वेग के साथ नीचे जा रही है उसमें किसी व्यक्ति का स्पष्ट वजन क्या होगा? ऑप्शन दिए गए हैं, उस वजन से अधिक जब व्यक्ति स्थिर रहता है, उससे दुगना जब व्यक्ति स्थिर रहता है, उस वजन से कम जब व्यक्ति स्थिर रहता है, उसी के बराबर वजन जब व्यक्ति स्थिर रहता है। बताइए। चलिए देखिए, जब एक जो नीचे की तरफ लिफ्ट जा रही है उसमें किसी व्यक्ति का जो वजन होगा उस वजन से कम होगा जब व्यक्ति स्थिर रहता है। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है, वेरी गुड। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, सत्ता संरचना का एक ऐसा रूप है जिसमें सत्ता प्रभावी ढंग से व्यक्तियों या परिवार के एक गुट करने में होती है। सत्ता जो संरचना, संरचना का कैसा रूप होता है बताइए, जिसमें सत्ता प्रभावी ढंग से व्यक्तियों या परिवारों को एकजुट करने में होती है, उसको क्या बोलते हैं? अत्याचारी शासन, फासिस्टवाद, कुलीन तंत्र या धार्मिक तंत्र। बताइए। इस प्रकार की सत्ता को कुलीन तंत्र के नाम से जाना जाता है। ओके, कुलीन तंत्र। क्लियर, ऑप्शन थर्ड अगर आपने चुना हुआ अपने इस क्वेश्चन का आंसर, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, हरियाणा की संसदीय सीटों यानी कि लोकसभा की संख्या कितनी है? The number of parliamentary seats of Haryana is. Haryana में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? दस, छब्बीस, अट्ठाईस, अड़तालीस। दस हैं। ओके, तो हरियाणा की जो संसदीय सीटों की संख्या कितनी है? ये दस है। क्लियर, इनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है, वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, जीव मिल्खा सिंह किस खेल से जुड़े हुए हैं? Jeev Milkha Singh is associated with which game? तो मिल्खा सिंह जी किस खेल से संबंधित हैं? ऑप्शन हैं आपके polo, badminton, golf, tennis. Comment करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड, गोल्फ। क्लियर? तो मिल्खा सिंह गोल्फ के साथ जुड़े हुए हैं। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न प्रश्न है पाकिस्तान द गैदरिंग स्टॉर्म पुस्तक के लेखक कौन है? Name the author of the book Pakistan the gathering storm. Pakistan the gathering storm पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है आपके परवेज मुशर्रफ, बेनजीर भुट्टो, चेतन भगत, जेवियर मोरो। बताइए पाकिस्तान द गैदरिंग स्टॉर्म इस पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड, बेनजीर भुट्टो। क्लियर? तो पाकिस्तान द गैदरिंग स्टॉर्म पुस्तक के लेखक कौन है? बेनजीर भुट्टो है। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, ताजमहल के अंदर के उद्यान को डैश के रूप में जाना जाता है। The garden inside the Taj Mahal is known as. Taj Mahal के जो अंदर का उद्यान है, बगीचा है, इसको किस नाम से जानते हैं? बहुत ही आसान प्रश्न है। ऑप्शंस दिए गए हैं आपको, मुगल गार्डन, ताज बगीचा, ताजमहल गार्डन या मुगल गार्डन। बताइए, मुगल गार्डन दो बार ऑप्शन है आपके सामने, तो इसमें एक को स्किप कर दीजिए क्योंकि मुगल गार्डन ही आपका राइट आंसर है। ठीक है, तो कौन सा है? मुगल गार्डन कहते हैं इसको। ओके, मुगल गार्डन कहते हैं। ये दोनों में से कोई भी सही, मुगल गार्डन याद रखिए बस। अगला प्रश्न, शाहरुख खान को, को कितने फिल्म फेयर पुरस्कार प्राप्त हुए हैं? 2017 का पेपर आपका 18 का पेपर है और 2016-17 के CURRENT AFFAIRS का क्वेश्चन पूछा गया है ये वाला। शाहरुख खान को कितने फिल्म फेयर पुरस्कार प्राप्त हुए बताइए, उस समय कितने प्राप्त हुए थे? How many Filmfare awards has Shahrukh Khan won? 5, 10, 15, 20। Option C 15। Okay, चलिए अगला प्रश्न है, मोतियाबिंद के इलाज को किस दवा, इलाज के लिए किस दवा का प्रयोग किया जाता है? Which drug is use to cure glaucoma? बताइए। ऑप्शन है आपके fexofenadine, next option ketoconazole, latanoprost या इबुप्रोफेन। इबुप्रोफेन बताइए। तो मोतियाबिंद के इलाज के लिए किस दवा का प्रयोग किया जाता है बताइए।
Option C latanoprost. Clear? Option C जिनका भी आंसर आया हुआ है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, रसायनों का एक समूह है जो कोशिका विभाजन और पौधे के गठन को प्रभावित करते हैं। Dash are the group of chemicals that influence cell division and shoot formation. तो कौन से वो रसायन के समूह को उसको क्या बोलते हैं जो कोशिका विभाजन और पौधे के गठन को प्रभावित करते हैं? ऑप्शन है आपके साइटोकाइनेसिस, नेक्स्ट ऑप्शन गिबरलिन्स, डोमिस या ऑक्सिन। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट, साइटोकाइनेसिस। क्लियर? तो इसको को क्या बोलते हैं? इसको साइटोकाइनेसिस कहेंगे। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? Who discovered oxygen? Option आपके कार्ल शीले, हुक, हिंजनबर्ग या विलियम्स। बताइए फ्रेंड्स कि ऑक्सीजन की खोज किसने किया था? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number first, Carl Scheele. ठीक है, तो ऑक्सीजन की खोज कार्ल शीले द्वारा की गई थी। ओके, इसके अलावा अगर, अगर आपको प्रिस्टले का ऑप्शन देता है तब भी उस पर जा सकते हैं। ठीक है, प्रिस्टले। चलिए ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा सही। अगला प्रश्न, किसी परमाणु के उच्चतम स्तर में स्थित इलेक्ट्रॉन्स को, तो electrons in the highest energy of level, level of an atom are called. तो किसी परमाणु के उच्चतम ऊर्जा स्तर में स्थित इलेक्ट्रॉन को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आपके संयोजकता प्रोटॉन्स, कक्षीय प्रोटॉन्स, संयोजकता इलेक्ट्रॉन्स या कक्षीय इलेक्ट्रॉन्स। बताइए। ऑप्शन नंबर थर्ड, तो इसको संयोजकता इलेक्ट्रॉन्स कहेंगे। क्लियर? जिनका भी answer friends option number third आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न काफी अच्छा है। एक जीबी कितने, एक जीबी के बराबर कितने केबी होते हैं? How many KB is equal to one GB. इसमें एमबी अगर पूछता था तो एक हज़ार चौबीस हो जाता। इसमें पूछा कि एक जीबी में कितने केबी होते हैं। आपके ऑप्शन है एक हज़ार चौबीस, दो सौ छप्पन गुणे एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस गुणे एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस गुणे एक हज़ार चौबीस गुणे एक हज़ार एक सौ अट्ठाईस।
One twenty four into one twenty four. चलिए अगला प्रश्न है, वह रानी जिसका उपनाम ब्लडी मेरी था, the queen who had nick name Bloody Mary, बताइए। तो ब्लडी मेरी किस रानी का उपनाम था? इसका आंसर आप लोग, आप लोग अपने होमवर्क में दीजिएगा। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं एलिजाबेथ, विक्टोरिया, मैरी प्रथम या कथ, बताइए। चलिए इसका आंसर अपने होमवर्क करिएगा। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस राज्य में मैंग्रोव वन का सबसे अधिक क्षेत्र है? बताइए। Which of the following state has the maximum area of mangrove forest? Rajasthan, Uttar Pradesh, Sikkim, Paschim Bengal. किस राज्य में मैंग्रोव वन का सबसे अधिक क्षेत्र है बताइए? ये पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में मैंग्रोव वन का सबसे अधिक क्षेत्र याद रखिएगा। ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, पश्चिम बंगाल। चलिए अगला प्रश्न, किस राज्य में मानस टाइगर रिजर्व है? Manas tiger reserve is in which state? Telangana, Madhya Pradesh, Assam या केरल? बताइए मानस टाइगर रिजर्व किस जो है किस प्रदेश में है, फटाफट से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल सही आंसर है आपका। तो मानस टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? तो मानस टाइगर रिजर्व असम राज्य में है। ओके, किस राज्य में है फ्रेंड्स? तो यह असम राज्य में है। चलिए अगला प्रश्न, अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति का नाम क्या है? The first man to go into space was, तो Roald Amundsen, Ronald Meyer, Robert Peary, Major Yuri Gagarin. Very easy question. अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे बताइए? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा four, major Yuri Gagarin. Clear, option number four major Yuri Gagarin. Okay चलिए अगला प्रश्न, भारत में कितने राज्य हैं? How many states in India has how many states? छब्बीस, सत्ताईस, उनतीस, अट्ठाईस। तो भारत में कितने राज्य हैं बताइए? उनतीस, ट्वेंटी नाइन। क्लियर, भारत में उनतीस राज्य हैं। चलिए अगला प्रश्न, कौन सा देश गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है? Which country is the largest producer of wheat? Brazil, United State, France या चीन? बताइए कौन सा देश गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है, फटाफट से कमेंट करें।
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर, चीन। ठीक है, सबसे अधिक गेहूं का उत्पादन कहाँ पर होता है? ये चाइना में होता है, चीन में होता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन फोर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, नूरजहां किस मुगल सम्राट की पत्नी थी? Noorjahan was the wife of which Mughal emperor? बताइए नूरजहां किस मुगल सम्राट की पत्नी थी? अकबर, औरंगजेब, जहांगीर, शाहजहां। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number third, Jahangir. ठीक है, तो नूरजहां जहांगीर की पत्नी थी। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, तराइन का युद्ध वर्ष में लड़ा गया था। The battle of Tarain was fought in the year. तो तराइन का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? पंद्रह सौ छब्बीस, सत्रह सौ सत्तावन, ग्यारह सौ इक्यानवे या अठारह सौ सत्तावन। तो तराइन का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था बताइए। ऑप्शन थर्ड ग्यारह सौ इक्यानवे। ठीक है, तो तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ा गया था, याद रखिएगा। ओके, चलिए ऑप्शन थर्ड हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, वर्ष सत्रह सौ उनचास में तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? Who invented the lightning rod in 1749? तो वर्ष सत्रह सौ उनचास में तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन है Benjamin Franklin, Nikola Tesla, Eli Whitney या जॉर्ज वॉशिंगटन। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number first, Benjamin Franklin. Clear, सत्रह सौ उनचास में तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? ये बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो फ्रेंड्स हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, उस वस्तु सॉरी एक वस्तु उस समय स्थिर संतुलन में होती है जब वह an object is in static equilibrium when it is. तो कौन सी वस्तु स्थिर संतुलन, कोई भी वस्तु स्थिर संतुलन में कब होगी? ऑप्शन है आपके, जब वह विश्राम की स्थिति में होती है। नेक्स्ट ऑप्शन, एक वृत्तीय मार्ग पर चलती रहती है, एक समान वेग से चलती रहती है, या उस ग-, उच्च गति पर त्वरित होती है। बताइए। तो एक वस्तु उस समय स्थिर संतुलन में होती है जब वह विश्राम की गति में होती है। क्लियर, ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है आपके सामने, एक समतल सतह के माध्यम से सतह के लिए सामान्य चुंबकीय प्रवाह घनत्व और सतह के क्षेत्र का गुणज है। चलिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थर्ड, चुंबकीय प्रभाव। ओके, ऑप्शन थर्ड हमारा इस क्वेश्चन के सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न है, संविधान का निर्माण करने वाला प्रथम देश, मतलब first country to make constitution is. संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश कौन था? Bharat, England, USA, Sri Lanka. Option third USA. ठीक है, संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश यूएसए था। ठीक है, अमेरिका। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, चंडीगढ़ की संसदीय सीटों यानी कि लोकसभा की संख्या कितनी है? The number of parliamentary seats of Chandigarh is. तो एक, छः, ग्यारह, पंद्रह। चंडीगढ़ की संसदीय यानी कि लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, एक है। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, किस देश ने 2016 में ICC under 19 cricket world cup जीता था? बहुत अच्छा प्रश्न है और करंट अफेयर वाली जो हमारी क्लास है उसमें हम इसी टाइप के क्वेश्चन डिस्कस भी कर रहे हैं। Which country won the ICC under 19 cricket cup cricket world cup in 2016? Options हैं आपके ऑस्ट्रेलिया, वेस्ट इंडीज, श्रीलंका या दक्षिण अफ्रीका। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number second, West Indies. Clear. चलिए अगला प्रश्न, मालगुडी डेज डैश द्वारा लिखा गया था। Malgudi days was written by, तो विजय कृष्ण आचार्य, रजत अरोरा, मृणाल झा या आर के नारायण। तो मालगुडी डेज किसके द्वारा लिखा गया था बताइए। Option four R K Narayan. Clear. तो मालगुडी डेज किसके द्वारा लिखा गया था? ये आर के नारायण द्वारा पुस्तक लिखी गई है। Okay dear friends, option four जिनका भी आंसर आया हुआ है वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न है, एक फाइल की सामग्री को दूसरी में विलीन करने के लिए दिया जाने वाला कमांड है। The command that merges the contents of one file to another is. तो एक फाइल की सामग्री को दूसरी दूसरी में विलीन करने वाली करने वाला कमांड कौन सा है? अपेंड, रीनेम, रिस्टोर या ऐड। बताइए। इसको अपेंड कहते हैं। ओके, जिनका भी answer friends option number first आ रहा है वो बिल्कुल सही आंसर है, तो इसको अपेंड कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न है आपके सामने, डिशवॉशर का आविष्कार किया गया था। The dishwasher was invented by, तो John Marble, sir Henry Cole, Josephine Cochrane या बर्टोलोमियो क्रिस्टोफोरी। बताइए फ्रेंड्स, डिशवॉशर का आविष्कार किसने किया था? फटाफट से कमेंट करें।
तो Josephine Cochrane. Clear friend, Josephis Josephine Cochrane ने डिशवॉशर का आविष्कार किया, याद रखिएगा। ऑप्शन थर्ड जिनका भी आंसर आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि प्रोथ्रोम्बिन जो रक्त का थक्का जमने के लिए जिम्मेदार है डैश के द्वारा स्रावित किया जाता है। The prothrombin responsible for clotting of blood is released by. तो प्रोथ्रोम्बिन किसके द्वारा स्रावित होता है? ऑप्शन है आपके छोटी आंत, रक्त प्लेटलेट्स, बड़ी आंत या हृदय। बताइए। ऑप्शन सेकंड रक्त प्लेटलेट। क्लियर। तो प्रोथ्रोम्बिन जो कि रक्त का थक्का जमने के लिए जिम्मेदार है, ये रक्त प्लेटलेट्स के द्वारा इसको स्रावित किया जाता है। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड्स, अकेशिया अरेबिका डैश का वैज्ञानिक नाम है। बताइए अकेशिया अरेबिका ये किसका वैज्ञानिक नाम है? नीम, सागौन, बबूल या अनार? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड बबूल। क्लियर। तो अकेशिया अरेबिका ये बबूल का वैज्ञानिक नाम होता है। ओके, जिनका भी answer friends option number third आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, कैनिस वलिप्स का वैज्ञानिक नाम है। अब बताइए कैनिस वलिप्स ये किसका वैज्ञानिक नाम है? ऑप्शन है आपके कुत्ता, भेड़िया, लोमड़ी, लकड़बग्घा। बताइए। तो my dear friends, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपने होमवर्क में दीजिएगा। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा ये आप लोग अपने कमेंट बॉक्स में अपने होमवर्क में हमको बताइएगा कि कैनिस वलिप्स ये किसका वैज्ञानिक नाम होता है। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, पानी का पीएच कितना होता है? What is the pH of water? तो पानी का पीएच मान कितना होता है? ऑप्शन है आपके सात हजार, सॉरी सात, पाँच, तीन या एक। तो शुद्ध आश्रित जल का मान कितना होता है, ऐसे भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा सेवन। कितना होता है? सात होता है। क्लियर। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहते हैं। Solid carbon dioxide is known as. तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आपके हाइपो, बोरेक्स, फिटकरी या सूखी बर्फ। बताइए ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है, कमेंट करें।
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर, सूखी बर्फ। ठीक है, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को ड्राई आइस कहते हैं, सूखी बर्फ कहते हैं। क्लियर, ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, भारतीय और चीनी चित्रकारों द्वारा बौद्ध चित्रों के लिए पांचवी और दसवीं शताब्दी के बीच पश्चिम में तैलीय रंगों का इस्तेमाल किया गया था। बताइए, भारतीय और चीनी चित्रकारों द्वारा oil paint was first used for the Buddhist painting by Indians and Chinese patient in western. तो कहाँ पर किया गया था इसका प्रथम बार प्रयोग? ऑप्शन है आपके इराक, अफगानिस्तान, पाकिस्तान या भारत। बताइए साथियों फटाफट से। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड, अफगानिस्तान। क्लियर, कहाँ किया गया था? तो अफगानिस्तान में प्रयोग किया गया था। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो फ्रेंड्स आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, फ्लेमिंगो त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? The flamingo festival is celebrated in which state? तो फ्लेमिंगो त्योहार कहाँ मनाया जाता है? कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। बताइए फ्लेमिंगो त्योहार कहाँ मनाया जाता है? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड, आंध्र प्रदेश। क्लियर, तो फ्लेमिंगो त्योहार आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। ये आपके फ्रेंड्स क्वेश्चन जो होते हैं ये इकोनॉमी से रिलेटेड होते हैं, ये टाइम टू टाइम चेंज होते रहते हैं। प्रश्न है आपके, यदि किसी वर्ष के लिए देश का सकल घरेलू उत्पाद 990 मिलियन डॉलर था, उपभोक्ता खर्च 630 मिलियन डॉलर था, व्यवसायिक द्वारा निवेश 110 मिलियन डॉलर था, निर्यात 55 मिलियन और 55 मिलियन 545 मिलियन थे, तो सरकार के, के खर्च की गणना करें। ठीक है, तो इस टाइप से जो हमारा सरकार का खर्च बैठेगा वो लगभग 240 मिलियन डॉलर प्रतिवर्ष बैठेगा। ओके, ऑप्शन सेकंड हो जाएगा सही। अगला प्रश्न है आर्थिक संतुलन में, इन द इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम, तो आर्थिक संतुलन में क्या होता है? ऑप्शन है आपके, मांग आपूर्ति के बराबर होती है, अधिशेष की कमी से भी बड़ा है, मांग की लोच की आपूर्ति की लोच से के बराबर होती है, मांग की लोच आपूर्ति की लोच के बराबर होती है, या मांग की कीमत लोच एक समान होती है, यानी कि यूनिटी एक समान होती है। बताइए तो आर्थिक संतुलन में क्या होता है?
तो आर्थिक संतुलन में मांग जो है आपूर्ति के बराबर होती है, ठीक है, मांग जो है आपूर्ति के बराबर होती है। क्लियर? जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड्स, बेरिल डैश का एक अयस्क या खनिज है। Beryl is an ore और मिनरल ऑफ, तो निकेल, बेरिलियम, लेड या टिन। तो बेरिल किसका एक अयस्क या खनिज है? फटाफट से कमेंट करेंगे। ये बेरिलियम का एक अयस्क या खनिज होता है, ठीक है, बेरिल। जिनका भी आंसर ऑप्शन सेकंड साथियों आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? What is green house effect? Option है आपके, मानवीय गतिविधियों के कारण पेड़ों की संख्या में कमी आना। नेक्स्ट ऑप्शन, पृथ्वी के वायुमंडल के कारण उसकी सतह का गर्म होना, खनिज ईंधनों के जलने के कारण प्रदूषण होना, या ओजोन की परत घटने के कारण वायुमंडल का गर्म होना। तो फ्रेंड्स फटाफट से बताइए कि इनमें से ग्रीन हाउस प्रभाव क्या होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन सेकंड, पृथ्वी के वायुमंडल के कारण उसकी सतह का गर्म होना। क्लियर? जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, भारत में सर्वाधिक लंबा प्लेटफॉर्म यहाँ है, the longest railway platform in India. तो बहुत ही आसान प्रश्न पूछा गया था, बताइए फ्रेंड्स कि भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कहाँ पर है। ऑप्शंस दिए गए हैं आपको, अमृतसर, गोरखपुर, काठगोदाम या कानपुर। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, गोरखपुर। क्लियर? सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कहाँ पर है? गोरखपुर में है। चलिए, जिनका भी आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, आकार के संदर्भ में शनि का हमारे सौरमंडल में स्थान है। In the term of size Saturn ranks number one in our solar system. तो आकार के संदर्भ में शनि का हमारे सौरमंडल में कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। दूसरा स्थान है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित महाद्वीपों में से किसका सबसे छोटा भूमि क्षेत्र है? Which of the following continent has the smallest land area? बताइए कि इनमें से सबसे छोटा द्वीप क्षेत्र किसका है? ऑप्शन है आपके एंटार्क्टिका, यूरोप, उत्तरी अमेरिका या दक्षिण अमेरिका। बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, यूरोप। ठीक है, ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में जिनका भी आंसर आया हुआ है फ्रेंड्स, वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, जोधपुर के किले का निर्माण किसने किया? Who build Jodhpur fort? Option आपके गुरु रामदास, शाहजहां, राव जोधाजी या महात्मा गांधी। तो जोधपुर के किले का निर्माण किसने किया था बताइए। Option third Rao Jodhaji. Clear, option third. Okay, option third जिनका भी आंसर आ रहा है फ्रेंड्स, वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, पानीपत की लड़ाई वर्ष डैश में लड़ी गई थी। The battle of Panipat was fought in the year. Panipat की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई? सत्रह सौ चौंसठ, सत्रह सौ सत्तावन, पंद्रह सौ छब्बीस, अठारह सौ सत्तावन। बताइए कि पानीपत की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी फ्रेंड्स, बताइए। तो काफी आसान क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन थर्ड हो जाएगा, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। ठीक है, तो पानीपत की जो लड़ाई है पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में लड़ी गई थी। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, साहित्य में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय का नाम बताइए। Name the first Indian to get Nobel prize in literature. तो साहित्य में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे बताएं। ऑप्शन हैं आपके रविन्द्रनाथ टैगोर, सी वी रमन, लाल बहादुर शास्त्री या अमर्त्य सेन। बताइए। Option number first Rabindranath Tagore. कौन थे? तो ये रविंद्रनाथ टैगोर थे। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न है, वायुमंडलीय दबाव डैश द्वारा नापा जाता है। The atmospheric pressure is measured by. तो वायुमंडलीय दबाव किसके द्वारा मापते हैं? ऑप्शन आपके बैरोमीटर, हेक्सामीटर, नैनोमीटर या ग्लैक्सोमीटर। बताइए। चलिए इसको बैरोमीटर के द्वारा मापते हैं। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो वायुमंडलीय दबाव हेक्सोमीटर के द्वारा मापा जाता है। चलिए अगला प्रश्न, वर्षा मापने के यंत्र को कहा जाता है। Instrument for measuring rainfall is called. तो वर्षा नापने के यंत्र को क्या बोलते हैं? ऑप्शन है आपके ल्यूसीमीटर, नेक्स्ट ऑप्शन गैलेक्टोमीटर, हाइटोमीटर या हायोमीटर। तो वर्षा मापने के यंत्र को क्या कहा जाता है बताइए।
काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन थर्ड चुना हुआ है बिल्कुल सही आंसर है आपका। इसको हाइटोमीटर के नाम से जानते हैं। ओके, ऑप्शन थर्ड जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अगला प्रश्न, राज्यसभा में और राज्यों, राज्यसभा में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश से कुल सदस्यों की संख्या कितनी होती है? What is the total number of members in Rajya Sabha from the states and union territories? 218, 228, 238, 248। तो बताइए, प्रश्न आपका फिर से रिपीट करें, राज्यसभा में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश से जो कुल सदस्य होते हैं, मेंबर्स होते हैं, ये कितने होते हैं बताइए? 238। क्लियर। चलिए ऑप्शन थर्ड जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अगला प्रश्न, भारत में पूर्व की तरफ देखो निम्न देखो नीति निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई? The look east policy in India was started by which of the following prime ministers? Bharat में पूर्व की तरफ देखो नीति किसके द्वारा चली गई थी? ऑप्शन है आपके राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, पीवी नरसिम्हा राव या मनमोहन सिंह। बताइए। Option third PV Narasimha Rao किसके द्वारा? तो पीवी नरसिम्हा राव के द्वारा चलाई गई थी। चलिए अगला प्रश्न, the God of small things पुस्तक के लेखक कौन है? बताइए। The God of small things इस पुस्तक के लेखक, लेखक कौन है? ऑप्शन है आपके अरुंधति रॉय, अनीता रॉय, अमर्त्य सेन या अरुण शौरी। बताइए। चलिए the God of small thing इस पुस्तक के लेखक है Arundhati Roy. Clear. Option first जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, एक फाइल की सामग्री को दूसरी में विलीन करने के लिए दिया जाने वाला कमांड है। The command that merges the contents of one file to another is append, rename, restore, add. तो एक फाइल की सामग्री को दूसरी में विलीन करने के लिए दिया जाने वाला जो कमांड होता है इसको किस नाम से जानते हैं बताइए। अपेंड। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, डिशवॉशर का आविष्कार किया गया था। The dishwasher was invented by. Option हैं आपके John Barber, sir Henry Cole, Josephine Cochrane या बार्टोलोमियो क्रिस्टोफोरी। बताइए डिशवॉशर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था?
Option third Josephine Cochrane. Clear, option third जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए जोसेफिन कोचरेन। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, प्रोथ्रोम्बिन जो रक्त का थक्का जमने के लिए जिम्मेदार है, डैश के द्वारा स्रावित किया जाता है। The prothrombin responsible for clotting of blood is released by. Prothrombin जो रक्त का थक्का जमने के लिए जिम्मेदार है, इसका स्रावण किसके द्वारा होता है? आपके ऑप्शन हैं छोटी आंत, रक्त प्लेटलेट्स, बड़ी आंत या हृदय। बताइए। रक्त प्लेट, ठीक है, ब्लड प्लेटलेट। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, अकेशिया अरेबिका का वैज्ञानिक नाम है। बताइए अकेशिया अरेबिका का किसका वैज्ञानिक नाम है? ऑप्शन आपके नीम, सागौन, बबूल या अनार। आसान क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए। अकेशिया अरेबिका का ये किसका वैज्ञानिक नाम है? तो ये बबूल का वैज्ञानिक नाम है। ठीक है, किसका साइंटिफिक नेम है? बबूल का। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, कैनिस वलिप्स का वैज्ञानिक नाम है। The Canis vulpes is the scientific name of. इसको मैंने आपको होमवर्क के लिए क्वेश्चन दिया था ये वाला, अब चूंकि सामने आ गया तो इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। आपसे पूछा गया कैनिस वलिप्स ये किसका वैज्ञानिक नाम है? आपके ऑप्शंस हैं कुत्ता, भेड़िया, लोमड़ी, लकड़बग्घा। बताइए। ये लोमड़ी का वैज्ञानिक नाम होता है। ओके, किसका फ्रेंड्स? तो यह लोमड़ी का वैज्ञानिक नाम होता है, याद रखिएगा। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, पानी का पीएच कितना होता है? What is the pH of water? Very easy question. पानी का पीएच मान कितना होता है? फटाफट से कमेंट करें। पानी का पीएच मान होता है सात। कितना होता है फ्रेंड्स? तो पानी का पीएच मान सात होता है, सेवन। क्लियर, ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहते हैं। चलिए बताइए कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शंस दिए गए हैं हाइपो, बोरेक्स, फिटकरी या सूखी बर्फ। बताइए।
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन फोर, सूखी बर्फ। क्लियर, क्या बोलते हैं इसको? तो सूखी बर्फ कहते हैं। ऑप्शन फोर हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, भारतीय और चीनी चित्रकारों द्वारा बौद्ध चित्रों के लिए पांचवीं और दसवीं शताब्दी के बीच, देखिए इस क्वेश्चन को डिस्कस किया, अफगानिस्तान राइट था आंसर। अगला प्रश्न, फ्लेमिंगो का त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? वेरी गुड क्वेश्चन, बताइए। In flamingo festival is celebrated in which state? Karnataka, Kerala, Andhra Pradesh, Maharashtra. Flamingo का त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड, आंध्र प्रदेश। क्लियर, कहाँ मनाते हैं? आंध्र प्रदेश में मनाते हैं। चलिए अगला प्रश्न, आर्थिक संतुलन में, देखिए आर्थिक संतुलन में क्या होता है, इन द इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम। तो याद रखिएगा साथियों, बिना टाइम वेस्ट करते फटाफट से आंसर डिस्कस करेंगे। आपको याद रखना है कि आर्थिक संतुलन में जो मांग होती है ये आपूर्ति के बराबर होती है, supply is equal to demand, ठीक है, कि मांग आपूर्ति के बराबर होती है। चलिए ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आ रहा है वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, बेरिल का एक अयस्क या खनिज है। बेरिल जो है किसका अयस्क या खनिज है? निकेल, बेरिलियम, लेड या टीन, बताइए। तो बेरिल किसका एक अयस्क या खनिज होता है, कमेंट करें। चलिए तो बेरिल, ठीक है ना, तो बेरिल जो है ये बेरिलियम का अयस्क या खनिज होता है। चलिए अगला प्रश्न, भारत में सर्वाधिक लंबा प्लेटफॉर्म यहाँ है। तो भारत ही नहीं बल्कि विश्व का, ठीक है, विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है ये उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में है। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड आ रहा है वो फ्रेंड्स आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए my dear friends हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, आकार के संदर्भ में शनि का हमारे सौरमंडल में स्थान है। In the term of size Saturn ranks number in our solar system. तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो आकार के संदर्भ में शनि का हमारे सौरमंडल में कौन सा स्थान है बताइए। ये सेकंड प्लेस है, ये दूसरा स्थान है। ओके, कौन सा स्थान है? तो फ्रेंड्स ये दूसरा स्थान है। क्लियर, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित महाद्वीपों में से किसका सबसे छोटा भूमि क्षेत्र है? Which of the following continents has the smallest land area? तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, बताइए। तो इन महाद्वीपों में किसका सबसे छोटा भूमि क्षेत्र है बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड, सॉरी ऑप्शन नंबर हमारा यस, किसका सबसे छोटा भूमि क्षेत्र है? यस, इसमें किसका होना चाहिए था, एक सेकंड, इसमें कुछ मिसप्रिंट हुआ है, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक यूरोप का सबसे छोटा भूमि क्षेत्र है महाद्वीपों में, याद रखिएगा। चलिए ये ये क्वेश्चन सही आया आपका। प्रश्न है कि निम्नलिखित महाद्वीपों में किसका सबसे छोटा भूमि क्षेत्र है? ठीक है, तो इसमें अभी मैंने आपको बताया कि अंटार्कटिका, यूरोप, उत्तर अमेरिका और दक्षिण अमेरिका में जो यूरोप है, तो यूरोप का सबसे जो यूरोप है इसका जो भूमि क्षेत्र है सबसे छोटा है। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, भारत में पूर्व की तरफ देखो, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है कि भारत में पूर्व की तरफ देखो नीति निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री द्वारा आरंभ की गई? The the look east policy in India was started by which of the following prime ministers? Option हैं आपके राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, पीवी नरसिम्हा राव या मनमोहन सिंह। बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है, एक सेकेंड, यस, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number third PV Narasimha Rao. Clear. चलिए देखते हैं इस क्लास का हम फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, वर्ष 2016 में शीतकालीन ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में 400 मीटर रिपीट गोल्ड मेडल किसने जीता? ऑप्शन है आपके Usain Bolt, Justin Gatlin, I D A Grassi या वेंट वॉन नायकर्क। कमेंट करें। चलिए डियर फ्रेंड्स, अगर हम बात करें आपके इस क्वेश्चन के राइट आंसर की, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा first. Okay, option number first जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है। एक सेकेंड, किसने जीता था? तो इस क्वेश्चन का right answer friends option number हमारा फर्स्ट नहीं होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर होगा, वेड वॉन नायकर्क। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न, the God of Small Things पुस्तक की लेखिका कौन है? अरुंधति रॉय। ओके, कौन है friends? The God of Small Things पुस्तक की लेखिका कौन है? अरुंधति रॉय जी हैं। ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आया हुआ है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न है आपके सामने, कहा जाता है, ध्यान से पढ़िएगा, कि कहा जाता है कि फारस की राजधानी इस्फहान ने एक स्मारक के निर्माण के लिए प्रेरणा दी है, वह स्मारक निम्नलिखित में से कौन सी है? बताइए।
तो वो कौन सा स्मारक है? ऑप्शन है आपकी हुमायूं का मकबरा, महाबोधि मंदिर समूह, कुतुब मीनार या लाल किला परिसर। बताइए कि Isfahan the Persian capital is said to be provided the inspiration to build which of these monuments. चलिए, तो वो कौन सा मक, कौन सा है वो स्मारक? ये लाल किला परिसर है। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक नोबल पुरस्कार विजेता भारतीय का नाम है? Which of the following is the name of Nobel prize naming Indian. तो कौन सा एक नोबल पुरस्कार विजेता भारतीय का नाम है बताइए। ऑप्शन है आपके विक्रम साराभाई, एपीजे अब्दुल कलाम, एस पंचानम, सीवी रमन। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number four, CV Raman. Clear, CV Raman. Option four जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, how many layers does skin have, यानी कि मानव के शरीर में, मतलब मानव की त्वचा में कितनी परतें होती हैं? How many layers does skin have, तो मानव शरीर, मानव की त्वचा में कितनी परतें होती हैं बताइए। ऑप्शन है आपके पाँच, सात, ग्यारह या तीन। बताइए। थर्ड लेयर हो, तीन लेयर होती है। चलिए अगला प्रश्न है, प्रतिमय शिष्या नाम है। Alap Sipa is the scientific name of, प्रतिमय शिष्य किसका नाम है? गाजर, टमाटर, आलू या प्याज? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, प्याज का ये नाम है। क्लियर, ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, डीएनए का पूर्ण रूप है, बताइए डीएनए, डीएनए स्टैंड्स फॉर, तो डीएनए का पूर्ण रूप क्या होता है? ऑप्शन हैं आपके di nucleic acid, next option dairy nucleic acid, di ribonucleic acid, deoxyribonucleic acid. बताइए तो इनमें से डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? देखिए डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ऑप्शन फोर। ठीक है, क्या होता है फ्रेंड्स डीएनए का फुल फॉर्म? तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड डीएनए का फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है आपका, प्राकृतिक रबर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी बात असत्य है? Which among the following is false about natural rubber? तो प्राकृतिक रबर के बारे में कौन सी बात असत्य है बताइए। ऑप्शन है आपके, यह एक इलास्टोमर है। नेक्स्ट ऑप्शन, यह सीसीआईसिक या एक सीसीआईसिक है, is a monomer of disoprene. Next option, प्राकृतिक रबर क्लोरोपिन का बहुलक है, इसमें अणुओं में सुधार लाने के लिए इसे गर्म किया जाता है। बताइए, तो प्राकृतिक रबर के बारे में कौन सी बात असत्य है? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपने फ्रेंड्स होमवर्क में दीजिएगा। क्लियर? इस क्वेश्चन का जो भी राइट आंसर होगा ये आप लोग अपने होमवर्क में अपने कमेंट बॉक्स में बताएंगे। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, क्वैन टेट्राक्लोराइड में कई द्विध्रुव आघूर्ण क्यों नहीं है? Why does the carbon tetrachloride have no dipole moment? तो क्वैन टेट्राक्लोराइड में कई द्विध्रुव आघूर्ण क्यों नहीं होते हैं? ऑप्शंस हैं आपके, कार्बन और क्लोरीन के परमाणुओं के कारण, परमाणुओं के समान आकारों के कारण। नेक्स्ट ऑप्शन, नियमित टेटल संरचना के कारण, समतल संरचना के कारण, या कार्बन और क्लोरीन के समान इलेक्ट्रॉन आकर्षण के कारण। चलिए बताइए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा था सेकंड, नियमित टेंटल संरचना के कारण। क्लियर? चलिए, इनका भी आंसर ऑप्शन सेकंड आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, दशमलव संख्या 101 को द्विपदी में परिवर्तित करिए, परिवर्तित करें, convert decimal number 101 to binary. बताइए, कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन है, बाइनरी से बहुत क्वेश्चन मैंने देखे हैं, 2016 वाले, 17 वाले और 18 वाले डिस्कस कर रहे हैं। 3 वर्षों में हमने देखा है कि बाइनरी से संबंधित क्वेश्चन कंप्यूटर में पूछे जाते हैं। कंप्यूटर में बेसिकली दो टाइप से क्वेश्चन आते हैं, पहला मेमोरी, दूसरा फुल फॉर्म, तीसरा बाइनरी। ठीक है, सबसे पहले अगर पूछा पूछेगा प्रबल चांस रहते हैं फुल फॉर्म पूछेगा। ठीक है, सेकंड चांस में आपसे पूछ सकता है उसके बारे में। ठीक है, थर्ड में आपसे बाइनरी पूछेगा। चलिए अगला प्रश्न है, वल्लम काले बोट रेस किया जाए किया वल्लम काली ब्लोट फ्लोट रेस, यानी वल्लम काली बोट रेस का जो आयोजन है ये किस राज्य में किया जाता है? ऑप्शन है आपके केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल या आंध्र प्रदेश। बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट, केरल। ओके, केरल में किया जाता है। अगला प्रश्न, ईंधन के अपूर्ण ज्वलन के कारण निम्नलिखित में से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? Which of the following gas is produced due to incomplete combustion of fuels. तो ईंधन के अपूर्ण ज्वलन के कारण कौन सी गैस उत्पन्न होती है? ऑप्शन है आपके carbon dioxide, carbon monoxide, methane या ईथेन। बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है friends option number second, carbon monoxide. ठीक है, तो ईंधन के अपूर्ण ज्वलन के कारण कार्बन मोनोऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है, याद रखिएगा। क्लियर, ऑप्शन सेकंड जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, जो जीवाणु प्रकाश का उपयोग कर ऊर्जा उत्पन्न करते हैं उन्हें डैश के रूप में जाना जाता है। Organisms that generate energy using light are known as. जो जीवाणु प्रकाश का उपयोग करके ऊर्जा उत्पन्न करते हैं इनको क्या बोलते हैं? ऑप्शन है आपके कीमो, कीमियोलिट्रॉप्स, नेक्स्ट ऑप्शन ओलिगोट्रॉप्स, बैक्टीरिया या फोटो ऑटोट्रॉप्स। बताइए, तो जो जीवाणु प्रकाश का उपयोग कर ऊर्जा उत्पन्न करते हैं इनको किस रूप में जाना जाता है? बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर, फोटो ऑटोट्रॉप्स। क्या बोलते हैं इनको? फोटो ऑटोट्रॉप्स बोलते हैं। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फोर आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, भारत का प्रथम हिंदी समाचार पत्र कौन सा है? Which is the first Hindi newspaper of India. Udaan, Achar Vichar, Udant Martand, Vichar Vyakti. बताइए हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा है, कमेंट करेंगे। चलिए, तो हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा है? ये उदंत मार्तंड। कौन सा है फ्रेंड्स? तो उदंत मार्तंड होता है। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो हिंदी का प्रथम हिंदी, भारत का प्रथम हिंदी समाचार पत्र है उदंत मार्तंड। क्लियर, चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, पुर्तगाल की राजधानी क्या है? राजधानी है, what is the capital of Portugal? तो लिस्बन, सिंस्क, वियना, ब्यूनस आयर्स। बताइए पुर्तगाल की राजधानी क्या है?
चलिए, पुर्तगाल की राजधानी क्या है? Very good question, option number first Lisbon. Clear, तो लिस्बन जो पुर्तगाल की राजधानी है। ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, मैड्रिड की राजधानी है। The Madrid is the capital city of, तो मैड्रिड किसकी राजधानी है? फिलीपींस, मालदीव, स्पेन या यूनाइटेड किंगडम? मैड्रिड किसकी राजधानी है बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड, स्पेन। क्लियर, तो मैड्रिड की राजधानी क्या है? स्पेन। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, सिकंदर महान डैश में पैदा हुए थे। Alexander the Great was born in, Alexander उनकी सिकंदर महान का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन आपके तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व, एक सौ उन्नासी ईसा पूर्व, एक सौ उन्नासी ईस्वी या तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व। बताइए सिकंदर महान का जन्म किस वर्ष हुआ था? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड, फोर्थ, तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व में। क्लियर, सिकंदर महान का जन्म कब हुआ था? तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व में हुआ। क्लियर, इनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फोर आ रहा है, वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न बहुत पूछा, बहुत बार इस टाइप से प्रश्न पूछे गए हैं। जैसे कि पूछा गया इसमें कि अकबर किस वंश का शासक था, इसी प्रकार से पूछा गया हुमायूं किस वंश का शासक था, औरंगजेब किस वंश का शासक था। इस टाइप के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में 2016 से लेकर 18 तक पूछे गए हैं, जहाँ तक हम डिस्कस कर रहे हैं। कल की क्लास में हम 2019 वाले जो SSC MTS में आए हुए क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस करेंगे। ओके, तो आप सभी को पता होगा अकबर किस वंश का शासक था। अकबर, अकबर जो है मुगल वंश का शासक था। क्लियर, ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, अकबर मुगल वंश का शासक था, याद रखिएगा। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, रॉकेट का आविष्कार किसने किया था? Who invented rocket? बताइए फ्रेंड्स कि रॉकेट का आविष्कार किसने किया था। आपके ऑप्शंस है Rich K Goyal, E M Forster, Robert Goddard, James Anderson. Rocket का आविष्कार किसने किया बताइए। तो रॉकेट का आविष्कार किसने किया था फटाफट से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा fourth, third, Robert Goddard. Okay, तो रॉबर्ट गोडार्ड ने रॉकेट का आविष्कार किया था। क्लियर, ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो फ्रेंड्स आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, पृथ्वी के केंद्र से टू आर की ऊंचाई पर किसी स्थित किसी व्यक्ति का वजन, तो बताइए, the weight of a person at a height of two R from the centre of the earth, what is the radius of the earth. तो बताइए कि उस व्यक्ति का वजन क्या होगा? वही रहेगा, आधा हो जाएगा, दोगुना हो जाएगा, एक चौथाई हो जाता है, बताइए। चलिए, तो उस व्यक्ति का जो वजन होता है वो एक चौथाई हो जाता है, ये एक चौथाई होता है। ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, हम दूध का विशिष्ट गुरुत्व कैसे मापेंगे? How can we you how can we measure specific gravity of milk. तो हम दूध का जो विशिष्ट गुरुत्व है कैसे मापेंगे बताइए। ऑप्शन है आपके पास विस्कोमीटर का उपयोग करके, ओडोमीटर का उपयोग करके, हाइग्रोमीटर का उपयोग करके या हाइड्रोमीटर का उपयोग करके, बताइए। ऑप्शन फोर हाइड्रोमीटर का उपयोग करके, ठीक है। तो विशिष्ट का जो होता है तो उसको हम इसके बाद दूध की शुद्धता किसमें मापते हैं? तो लैक्टोमीटर का यूज़ करके। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, भारत का संविधान दिवस डैश को आता है। तो संविधान दिवस कब मनाते हैं? ऑप्शंस हैं आपके 26 जनवरी, 23 जून, 15 अगस्त या 26 नवंबर, बताइए। 26 नवंबर। ओके, इस क्वेश्चन में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। तो भारत का संविधान 26 नवंबर को आता है। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 44 नागरिकों को डैश के लिए समान, समान नागरिक संहिता से संबंधित है। Article 44 of the Indian constitution uniform civil code for the citizens deals with. बताइए, भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 44 है ये नागरिकों के लिए समान संहिता से संबंधित है, बताइए तो किस प्रकार की संहिताओं से संबंधित है? ऑप्शन हैं आपके राजनीति के निर्देशित सिद्धांत, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, भारतीय नागरिक के लिए के मौलिक अधिकार, बताइए।
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, राज्य नीति के निर्देश सिद्धांत। Clear, the directive principles of state policy. Clear, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, वह भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी कौन है और प्रथम भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी कौन है जिसने टेस्ट मैच में तिहरा शतक बनाया था? Who is the first cricket Indian cricketer who have scored a triple hundred in a test cricket? मतलब वो भारतीय खिलाड़ी कौन है जिसने टेस्ट मैच में तिहरा शतक बनाया था? ऑप्शन है आपके Rahul Dravid, Sachin Tendulkar, V S V V S Laxman, ये वीरेंद्र सहवाग। बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा four, Virender Sehwag. Clear, option four जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न द अरेबियन नाइट्स पुस्तक किसने लिखी थी? द अरेबियन नाइट्स पुस्तक किसने लिखा बताइए। Who wrote the book the Arabian Nights? Option है आपके स्टीफन हॉकिंग्स, विक्रम सेठ, जोया हसन या रिचर्ड बर्टन। बताइए द अरेबियन नाइट्स पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? फटाफट से कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा four, Richard Burton. Okay, option four is the right answer. चलिए अगला प्रश्न, मकड़ियां प्राणी वर्गीकरण में किस वर्ग में आती हैं? Spiders belong to which class of animals? तो मकड़ियां प्राणी वर्गीकरण में किस वर्ग में आती हैं? ऑप्शन है आपके एरेंटिस, एविस, गैस्ट्रोपोड या एंथोजुआ। बताइए तो मकड़ियां प्राणी वर्ग में किस वर्ग में आती हैं? बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number first, arachnids. Clear, option first जिनका भी आंसर आ रहा है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित तत्वों में से किसका गलनांक सबसे कम है? Which of the following elements has the lowest melting point? Bromine, zinc, lead, calcium. तो इन तत्वों में से किसका गलनांक सबसे कम है बताइए।
चलिए ऑप्शन फर्स्ट ब्रोमीन। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, ईथेन गैस का स्वाद थोड़ा होता है। तो ईथेन गैस का स्वाद कैसा होता है? Ethane gas has a slightly state taste. Option है आपके मीठा, कड़वा, खट्टा या नमकीन। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट, मीठा। तो ईथेन गैस का स्वाद कैसा होता है? थोड़ा मीठा होता है। क्लियर? जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ईथेन गैस का स्वाद थोड़ा मीठा होता है। चलिए अगला प्रश्न, कंप्यूटर विज्ञान में रोम का विस्तारित रूप क्या है? ROM in computer science stands for. Option आपके read only memory, read out memory, read only memory यानी या रोटेशन ओनली मेमोरी। तो random only memory, read out memory, read only memory या रोटेशन ओनली मेमोरी, इनमें से रोम का फुल फॉर्म क्या होता है बताइए। ये होता है रीड ओनली मेमोरी। क्या होता है? Read only memory. Clear? जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा केरल का लोक नृत्य नहीं है? Who among the following is not a folk dance form of Kerala? तो केरल का लोक नृत्य इनमें से कौन नहीं है? ऑप्शन है कथकली, थुलाल, काइटोकली या चप्पेली। तो इनमें से कौन केरल का लोक नृत्य नहीं है बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर, चप्पेली। क्लियर? चप्पेली केरल का लोक नृत्य नहीं है। चलिए अगला प्रश्न, वह वस्तु जिसकी मात्रा की मांग उस समय कम हो जाती है जब उपभोक्ता की आय बढ़ जाती है, तो उस वस्तु को क्या कहेंगे? जब उपभोक्ता की आय बढ़ जाती है तो उस मात्रा की मांग कम हो जाती है। Is the good whose quantity demanded decreases when consumer income increases. Option है आपके वेबलेन वस्तु, सामान्य वस्तु, अनन्य वस्तु या निम्न कोटि की वस्तु। बताइए वो कौन सी वस्तु होती है?
ये निम्न कोटि की वस्तु होती है, निम्न कोटि की वस्तु होती है, ठीक है, inferior good. Clear. Option four जिनका भी आंसर आया हुआ है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया वर्षा होने के लिए जिम्मेदार है? Which of the following process is responsible for causing rain? तो फिल्ट्रेशन यानी छानना, वाष्पीकरण और संघनन, वाष्पीकरण या संघनन, इनमें से बताइए कि वह कौन सी प्रक्रिया वर्षा होने के लिए जिम्मेदार है। ऑप्शन सेकंड, वाष्पीकरण और संघनन। क्लियर। तो वाष्पीकरण और संघनन जो प्रक्रिया होती है वर्षा के लिए जिम्मेदार होती है। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? The Manas national park is in which state? Odisha, Maharashtra, Assam या सिक्किम? तो मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में? बहुत ही आसान प्रश्न है, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number third, Assam. तो मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में? असम राज्य में है। ओके, जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि फिल्म सुल्तान का जग घूमिया गीत किसने गाया है? Who sang the song Jag Ghumiya from the movie Sultan? Sultan movie का जो सॉन्ग है जग घूमिया थारे जैसा ना कोई, सुना है? चलिए ये किसने गाया है बताइए। ऑप्शन है सोनू निगम, शान, राहत फतेह अली खान या अरिजीत, बताइए। ऑप्शन थर्ड हो जाएगा सही, राहत फतेह अली खान ने गाया है ये। चलिए अगला प्रश्न, संगमरमर डैश की एक कायांतरित चट्टान है। संगमरमर किसकी एक कायांतरित चट्टान है बताइए। Marble is a metamorphic rock of. Option आपके सैंडस्टोन, चूने का पत्थर, ग्रेनाइट या मिट्टी। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड, चूने का पत्थर। क्लियर, संगमरमर चूने के पत्थर की एक कायांतरित चट्टान है। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, चंबल नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? Which city is located on the banks of river Chambal? तो चंबल नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? ऑप्शन है आपके अहमदाबाद, अयोध्या, बद्रीनाथ या कोटा। बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर, कोटा। क्लियर, चंबल नदी के तट पर कोटा शहर स्थित है। चलिए ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आया हुआ है फ्रेंड्स बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न, तराइन का युद्ध पृथ्वीराज चौहान और डैश के बीच लड़ा गया था। फटाफट से बताइए, पृथ्वीराज चौहान और किनके मध्य तराइन का युद्ध हुआ था? The battle of Tarain was fought between Prithviraj Chauhan and, option है आपके महमूद गजनवी, मोहम्मद गोरी, बाबर या हुमायूं। बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड, मोहम्मद गोरी। क्लियर, तो तराइन का युद्ध पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के मध्य लड़ा गया था। ठीक है, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष में शुरू हुआ? The world war second started in the year. तो 1914, 1919, 1939, 1945। बताइए तो द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष शुरू हुआ था बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड, 1939, 1939 में। क्लियर, द्वितीय द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस में शुरू हुआ था, याद रखिएगा। ऑप्शन थर्ड जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए फ्रेंड्स बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, इसरो ने भारत के पहले उपग्रह का निर्माण किया जिसे डैश के रूप में जाना जाता है। ISRO built India's first satellite known as. तो इसरो ने भारत के पहले उपग्रह का निर्माण किया, इसको किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन है आपके Aryabhata, Bhaskar, Rohini, INSAT first A. बताइए। इसको आर्यभट्ट के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो भारत के पहले उपग्रह का क्या नाम था? आर्यभट्ट। क्लियर, चलिए देखते हैं इस क्लास का हम फटाफट से अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, पृथ्वी की सतह से टू आर की दूरी पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का मान होता है, जहां आर पृथ्वी की त्रिज्या है। तो बताइए त्वरण का मान क्या होगा? देखिए ये पृथ्वी की त्रिज्या से दो आर की दूरी पर जो गुरुत्वाकर्षण का मान होता है ये जी बाई नाइन होगा, ठीक है, जी बटे नौ। चलिए अगला प्रश्न, किस भौतिक मात्रा की इकाई पास्कल नहीं है? The unit of which physical quantity is not pascal. तो किस भौतिक मात्रा की इकाई पास्कल नहीं है? ऑप्शन है जल, जड़त्व आघूर्ण, दबाव या तनाव, यंग का मापांक। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, जड़त्व आघूर्ण। क्लियर? तो किस भौतिक मात्रा की इकाई पास्कल नहीं, जड़त्व आघूर्ण। ओके, ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर? चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, किस भारत, भारतीय राजनीतिक पार्टी ए आई टी सी का पूरा नाम क्या है? What is the full form of Indian political party A I T C? Options दिए गए हैं आपको, all India Trinamool Congress, next option all India Telugu Congress, all India Telugu communist, ये ऑल इंडिया तृणमूल कम्युनिस्ट। बताइए ए आई टी सी का फुल फॉर्म क्या होता है? आसान क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपने होमवर्क में दीजिएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स क्या होगा ये आप लोग अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, ए आई टी सी का पूरा नाम क्या होता है। अगला प्रश्न, कर्नाटक की संसदीय सीटों यानी कि राज्यसभा की संख्या। तो कर्नाटक में कुल कितनी राज्यसभा की सीटें हैं? ऑप्शन हैं आपके बारह, सोलह, अठारह, इक्कीस, इकतीस। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बारह। ओके, ऑप्शन फर्स्ट हमारा इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, अपूर्वी चंदेला डैश से संबंधित हैं। The Apurvi Chandela is related to. तो अपूर्वी चंदेला का संबंध किससे है? मुक्केबाजी, तीरंदाजी, तैराकी या निशानेबाजी? तो अपूर्वी चंदेला का संबंध किससे है बताइए। चलिए तो, तो अपूर्वी चंदेला का संबंध किससे? निशानेबाजी से है। ऑप्शन फोर हो जाएगा सही। चलिए अगला प्रश्न है, द ब्रोकन विंग नामक पुस्तक किसने लिखी है? Who wrote the book the broken wing? बताइए द ब्रोकन विंग नामक पुस्तक किसने लिखा है? ऑप्शन है आपके ए पी जे अब्दुल कलाम, किरण बेदी, सरोजिनी नायडू या प्रेमचंद। बताइए द ब्रोकन विंग नामक पुस्तक किसने लिखा है बताइए।
Sarojini Naidu. Okay, the broken wing नाम आपको जो नामक जो पुस्तक है ये सरोजनी नायडू ने लिखा है। क्लियर? ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, सी एच एच ओ एच में ओ एच बंध है, बताइए। The O H bond in C H three O H is, तो सी एच थ्री ओ एच में ओ एच बंध किसका है, किसका बंध है? आपके ऑप्शन ध्रुवीय संयोजक, सहसंयोजक, next option ionic, next option अध्रुवीय सहसंयोजक या धनायनी। फटाफट से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। ऑप्शन फर्स्ट ध्रुवीय सहसंयोजक, किसका ये? ध्रुवीय सहसंयोजक बंध। क्लियर? चलिए अगला प्रश्न है, अष्टक अंक प्रणाली का आधार क्या है? What is the base of the octal numerical system? तो अष्टक अंक प्रणाली का आधार बताइए क्या है। आपके ऑप्शन है आठ, सोलह, बत्तीस या चौंसठ, बताइए। तो अष्टक अंक प्रणाली का आधार क्या है? ये आठ होता है। चलिए अगला प्रश्न है, Bengali is a official language of, तो बंगाली किसकी एक राजकीय भाषा है बताइए, ऑफिशियल शासकीय भाषा है बताइए। ऑप्शन है आपके उत्तराखंड, त्रिपुरा, केरल, छत्तीसगढ़। तो बंगाली कहाँ की शासकीय भाषा है बताइए। इसका भी आंसर आप लोग अपने कमेंट बॉक्स में देंगे। इन ऑप्शन से आपका राइट आंसर एक है, इसको अपने होमवर्क में बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस, इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, माइक्रो अर्थशास्त्र का संबंध इससे है। The micro economics deals with, तो माइक्रो अर्थशास्त्र का संबंध किससे है? आपके ऑप्शंस हैं आय का वृत्ताकार प्रवाह, नेक्स्ट ऑप्शन मांग की तरह एक ही आर्थिक चर का निर्णय लेना, बेरोजगारी को समझना या आर्थिक विकास। तो माइक्रो अर्थशास्त्र का संबंध किससे है बताइए। ऑप्शन सेकंड मांग की तरह एक ही आर्थिक चर का निर्णय लेना। क्लियर? जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, उस औषधि का नाम बताइए जिसे सिनकोना, सिनकोना पेड़ से प्राप्त किया जाता है और उसका उपयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है। बहुत आसान प्रश्न है, बताइए। Name the drug that is yielded from the cinchona tree and it is used to cure malaria. Option है आपके कैस्टोधिया, नेक्स्ट ऑप्शन एक्यूमिनेटा, कोनैन या cinchona. Option third quinine. Okay dear friends, इनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है, वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, कोनैन। चलिए अगला प्रश्न है, अमेरिका ने जापानी शहर हिरोशिमा पर परमाणु बम कब छोड़ा था? When did US drop the atomic bomb on Japanese city Hiroshima? तो अमेरिका ने जापानी शहर हिरोशिमा पर परमाणु बम कब छोड़ा था बताइए। आपके ऑप्शंस हैं 6 अगस्त 1945, 18 जुलाई 1922, 26 जून 1947, 11 मई 1931। बताइए। ऑप्शन फर्स्ट 6 अगस्त 1945। क्लियर? ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अगला प्रश्न, वर्ष 1952 की महान धुंध वायु प्रदूषण की एक गंभीर घटना है जिसने डैश को प्रभावित किया। तो वर्ष 1952 में कहाँ पर एक जो है धुंध छाई थी? ऑप्शंस हैं आपके पेरिस, लंदन, न्यूयॉर्क, दिल्ली। रही वर्ष बावन, उन्नीस सौ बावन में, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number second, London. कहाँ पे ये? लंदन। ऑप्शन सेकंड अगर आपने चुना है अपने इस क्वेश्चन का आंसर, तो बिल्कुल सही आंसर है आपके लिए। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, अक्षांश का एक अंश बराबर होता है, 1 degree of latitude is equal to, तो अक्षांश का एक अंश किसके बराबर होता है? ऑप्शन है 11 किलोमीटर, 211 किलोमीटर, 111 किलोमीटर या 311 किलोमीटर। अक्षांश का एक अंश किसके बराबर होता है बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड, 111 किलोमीटर। अक्षांश का जो एक अंश होता है ये 111 किलोमीटर के बराबर होता है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? Which city is located on the bank of river Brahmaputra? तो ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? कानपुर, श्रीनगर, डिब्रूगढ़ या लखनऊ? बताइए। चलिए, ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर डिब्रूगढ़ स्थित है। Clear, option third. Okay, option third जिनका भी आंसर आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एडोल्फ हिटलर ने डैश में आत्महत्या की। एडोल्फ हिटलर ने आत्महत्या कब किया? Adolf Hitler committed suicide in. Options हैं आपके 1915, 1925, 1935 या 1945। बताइए। तो एडोल्फ हिटलर हिटलर ने जो है 1945 में आत्महत्या की थी, 1945। चलिए, option four is the right answer. अगला प्रश्न, हुमायूं किस वंश का शासक था? देखिए मैंने बताया था ना आपको, बहुत सारे प्रश्न ऐसे पूछे गए थे, तो बताइए, सिंपल सा क्वेश्चन है। हुमायूं का शासनकाल कब से कब तक रहा? 1530 से 40। अब बताइए, इसी किस वंश का शासक था? नंद, मुगल, मौर्य या हर्यंक? बहुत आसान प्रश्न है। इस क्वेश्चन का right answer option number third हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा मुगल। ओके, मुगल वंश का शासक था ये। चलिए अगला प्रश्न, रक्त परिसंचरण की खोज किसने की? Very easy question. Blood circulation was discovered by, तो रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किसने किया था? ऑप्शन है आपके Mary Anderson, Virginia Apgar, William Harvey या रॉबर्ट फ्यूलजेन। बताइए। ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड सही हो जाएगा, विलियम हार्वे। क्लियर। तो रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किसने किया था? विलियम हार्वे ने किया था। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि घूर्णन गति के दो प्रकार कौन से हैं? बताइए। तो घूर्णन गति के दो प्रकार कौन से हैं? What are the two kinds of rotatory motion? तो स्पिन और कंपन गति, स्पिन और कक्षीय गति, स्पिन और रूपांतरित गति, स्पिन और प्रक्षेप गति। बताइए। तो घूर्णन गति के दो प्रकार कौन कौन से हैं? बताइए। ऑप्शन सेकंड, स्पिन और कक्षीय गति। क्लियर। ऑप्शन सेकंड जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, बल के अनुप्रयोग के बिंदु और रोटेशन की धुरी के बीच सीधी दूरी को कहते हैं। Is a perpendicular distance between point of application of force and axis of rotation. तो बल के अनुप्रयोग के बिंदु और रोटेशन की धुरी के बीच सीधी दूरी को क्या कहते हैं? ऑप्शन आपके अपूर्ण भुजा, जड़त्व आघूर्ण, ऊंचाई या आधार। बताइए। इसको अपूर्ण भुजा कहते हैं, मोमेंट आर्म। अगला प्रश्न, एक अंग्रेजी दार्शनिक और चिकित्सक जॉन लॉक के अनुसार कौन सा एक प्राकृतिक अधिकार नहीं है? यानी कि जॉन लॉक के अनुसार कौन सा इनमें से एक प्राकृतिक अधिकार नहीं है? As per John Locke, an English philosopher and physician, which is not a natural right. Option हैं आपके स्वतंत्रता, समानता, संपत्ति, ये मत देने का अधिकार। बताइए। ये मत देने का अधिकार होता है, राइट टू वोट। क्लियर, क्या होता है? राइट टू वोट, मताधिकार। ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ये एक राजनीतिक अधिकार होता है, ना कि प्राकृतिक अधिकार। चलिए अगला प्रश्न, लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित हैं? How many seats are reserve for representatives of scheduled caste and scheduled tribes in Lok Sabha? बताइए। तो लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं? ऑप्शन हैं आपके उनतालीस, पचासी, एक सौ नौ, एक सौ इकतीस। कमेंट करें। ऑप्शन फोर, ओके, वन थ्री वन, एक सौ इकतीस। चलिए अगला प्रश्न, बड़ी शब्द किस खेल के साथ संबंधित है? The term bandy is related to which game. तो बड़ी शब्द का संबंध किस खेल से है? ऑप्शन आपके गोल्फ, बेसबॉल, बास्केटबॉल या पोलो। तो बड़ी शब्द का संबंध किस खेल से है बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number first, golf. Clear, तो बड़ी शब्द का संबंध गोल्फ से है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, आईएसआई नेटवर्क मॉडल में कितनी परत होती हैं? How many layers are there in OSI networking model. तो ओएसआई नेटवर्क मॉडल में कितनी परतें होती हैं? आपके ऑप्शंस हैं तेरह, ग्यारह, नौ या सात। बताइए।
सात लेयर होती है। ओके, ओएसआई नेटवर्किंग मॉडल में कितनी परतें होती हैं? सात परतें होती हैं। चलिए अगला प्रश्न, क्रिसमस कार्ड का आविष्कार किया गया था। Christmas card was invented by, मतलब क्रिसमस कार्ड का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन आपके John Border, Sir Henry Cole, Josephine Curran या बोटोलोमिया ब्रिस्टोफोरी, ब्रिस्टोफोरी। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर, चलिए इसका आंसर अपने होमवर्क में दीजिएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न, ट्रिप्सिन क्या करता है? What does trypsin do? Options आपके सामने हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट का विघटन करता है, प्रोटीन्स का शोषण करता है, विघटन करता है या प्रोटीन का विघटन करता है। तो ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन क्या करता है बताइए? तो ट्रिप्सिन प्रोटीन का शोषण करता है। क्लियर? तो प्रोटीन्स का शोषण कौन करता है? करता है तो ये ट्रिप्सिन करता है। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, उस स्रोत का नाम बताइए जिससे एस्पिरिन का उत्पादन किया जाता है। Name the source from which aspirin is produced. तो वह स्रोत कौन सा जिससे एस्पिरिन का उत्पादन होता है? आपके ऑप्शन है चिली की छाल, नेक्स्ट ऑप्शन ओक का वृक्ष, बबूल, नीलगिरी। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट, सेकंड। ठीक है, चलिए ओक के वृक्ष। चलिए अगला प्रश्न है, कैनिस फेमिलिनियस वैज्ञानिक नाम है। कैनिस फैमिलियस किसका वैज्ञानिक नाम है बताइए। ऑप्शंस हैं आपके बिल्ली, कुत्ता, लोमड़ी या भेड़िया। बताइए। ऑप्शन थर्ड से सेकंड कुत्ते का है। अगला है, नींबू में स्थित अम्ल का नाम बताइए। Name the present in, name the acid present in the lemon. तो इसका आंसर अपने होमवर्क में बताइएगा। बहुत ही आसान प्रश्न है, आपको नींबू में स्थित अम्ल का नाम बताना है। बहुत ही आसान प्रश्न है। ऑप्शन है आपके पास फास्फोरिक अम्ल, फॉस्फोरिक अम्ल, कार्बन अम्ल, साइट्रिक अम्ल या मौलिक अम्ल। बताइए।
चलिए इसका आंसर अपने होमवर्क में दीजिएगा। अगला प्रश्न है आपका कि किस स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रसार किया, प्रचार किया था? बहुत अच्छा प्रश्न है। From which moment monument Gautam Buddha propagated his divine knowledge to Buddhism in the world. तो किस स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रचार किया था, बताइए। ऑप्शन आपके हुमायूं का मकबरा, महाबोधि मंदिर समूह, कुतुब मीनार, लाल किला परिसर, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number second, Mahabodhi मंदिर समूह। किसने? तो महाबोधि मंदिर समूह। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, भारत में कौन सा दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया जाता है? भारत का दूसरा सबसे ऊंचा पुरस्कार कौन सा है बताइए। Which is the second highest civilian award given in India? Bharat Ratna, Padma Vibhushan, Padma Bhushan या पद्मश्री, बताइए कि भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर, पद्मश्री। क्लियर, भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? पद्मश्री है ये। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फोर आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, किस दवा का एक दाह विरोधी दवा के रूप में किया जाता है? Which drug is used as anti inflammatory, बताइए। तो मॉर्फिन। इस क्वेश्चन को जरा स्किप कीजिए, समझ में नहीं आ रहा है। अगला प्रश्न है, मूसा पैराडिसियाक, मैं मूसा पैराडिसियाका किस पौधे का वैज्ञानिक नाम है? अच्छा प्रश्न है। Musa paradisiaca is the scientific name of which plant? Option है आपके आम, गेहूं, भुट्टा, केला। ऑप्शन फोर है, केला का वैज्ञानिक नाम होता है। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फोर आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, झींगे किस परिवार के होते हैं बताइए। Friends, prawns belongs to which family? झींगे किस परिवार से संबंधित हैं? ऑप्शन है आपके क्रस्टेशियन, मछली, एम्फीबियंस या रेप्टाइल्स। झींगे किस परिवार के होते हैं बताइए। Option first crustacean. Clear, option first इनका भी आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए, तो ये क्रस्टेशियन परिवार के होते हैं। अगला प्रश्न, किस पदार्थ को मिलाने से कांच का रंग नीला हो जाता है? Adding which substance gives blue colour to glass. तो किस कलर को मिला मिलाने से कांच का जो रंग होता है वो नीला हो जाता है? ऑप्शन है आपके manganese oxide, cobalt oxide, chromium oxide या आयरन ऑक्साइड, बताइए।
Option second cobalt oxide. Clear? Option second जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, कोबाल्ट ऑक्साइड। चलिए अगला प्रश्न है, कठोर पानी को उबालकर या उसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिलाकर उससे मृदु जल बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? The conversion of hard water into soft water by boiling और adding calcium hydroxide is called. तो इसको क्या बोलते हैं? बेकर की प्रक्रिया, टेम्प की प्रक्रिया, क्लार्क की प्रक्रिया या लेक की प्रक्रिया? बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है friends option number third Clark की प्रक्रिया, बिल्कुल सही आंसर है। इसको क्लार्क की प्रक्रिया कहते हैं। अगला प्रश्न, पटक्कल में स्थित स्मारकों के समूह डैश में है। तो पटक्कल में स्थित जो स्मारकों के समूह है ये कहाँ पे है बताइए फटाफट से। तो ये कर्नाटक में है, ऑप्शन थर्ड। चलिए अगला प्रश्न, वर्ष 2016 का हेमिस उत्सव डैश में आयोजित किया गया। The 2016 Hemis festival was held in. तो 2016 का हेमिस उत्सव कहाँ किस वर्ष में आयोजित, कहाँ आयोजित किया गया था? मणिपुर, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड या हिमाचल प्रदेश? बताइए। जम्मू कश्मीर में आयोजित किया गया था। क्लियर? चलिए अगला प्रश्न है, एक मूल्य तल वैध, अ प्राइस फ्लोर इज, बताइए। तो एक मूल्य तल वैध क्या होता है? एक अधिकतम वैध कीमत है, एक न्यूनतम मूल्य है, एक कीमत जहाँ मांग पूर्ति के आपूर्ति के बराबर होती है, या वह कीमत जहाँ मांग की लोच की आपूर्ति की लोच बराबर होती है। बताइए। देखिए जो मूल तल वैध होता है ये एक न्यूनतम मूल्य होता है। चलिए अगला प्रश्न, पानी के पीने में स्थित घातक बैक्टीरिया उस पानी को बनाते हैं। तो जाहिर सी बात है, अगर पानी में बैक्टीरिया पाई जाती हैं तो उस पानी को पीने के लिए अयोग्य बना देंगे, है ना। Harmful bacteria in potable water make the water unfit to drink. Okay, option first जिनका भी आंसर आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न है, कार्बन शुल्क लागू करने वाला प्रथम देश कौन सा है? करंट का क्वेश्चन था, डिस्कस भी मैंने आपको किया था। ये 18 का, का पेपर आपका है, हाँ उसी टाइम मैंने ज्वाइन भी किया था आपका ये चैनल और मैंने आपको पढ़ाया भी था। बताइए, तो कार्बन शुल्क लागू करने वाला प्रथम देश कौन है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट, ठीक है, sorry option number 4 New Zealand. ठीक, नहीं मैंने आपको 18 में नहीं पढ़ाया था, ये मैंने आपको 20 में पढ़ाया था, ठीक है। चलिए ऑप्शन 4 हो जाएगा सही, ठीक है, क्योंकि ये मैंने इस टाइप से पढ़ाया था आपको कि कार्बन शुल्क लागू करने वाला दूसरा देश कौन है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, एलिफेंटा की गुफाएं किस शहर में स्थित हैं? Elephanta caves is located in which city? Ajanta की गुफाएं, एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ है? नासिक, कोल्हापुर, पुणे, मुंबई। ये मुंबई में है। क्लियर, एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ पर है साथियों? मुंबई में स्थित हैं। चलिए अगला प्रश्न है आपके सामने, वसंत ज्वार तब आते हैं जब स्प्रिंग टाइड्स ऑकर्स when. तो वसंत ज्वार कब आते हैं? बताइए, जब चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी एक रेखा में होते हैं, सूर्य पृथ्वी के सबसे निकट होता है, चंद्रमा पृथ्वी के सबसे दूर होता है, ये पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के साथ समकोण पर होती है। बताइए तो वसंत ज्वार कब आते हैं? ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है, जब चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी एक रेख में होते हैं। चलिए अगला प्रश्न, फिल्म किस फिल्म को वर्ष 2016 में आईफा पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? 2016 में आईफा पुरस्कारों में सबसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसको मिला था? ऑप्शन है आपके बाजीराव मस्तानी, पीकू, तनु वेड्स मनु रिटर्न्स, बजरंगी भाईजान। बताइए। ऑप्शन फोर बजरंगी भाईजान। चलिए अगला प्रश्न, अधिक ऊंचाई पर उड़ने वाले हवाई जहाज में स्याही वाले पिन पेन लीक क्यों करते हैं? बताइए। Why does a fountain pen leak in aeroplane flying at height? देखिए अगर आप काफ़ी ऊंचाई पे प्लेन पर सफर कर रहे हैं तो आपका पेन बैक मार जाएगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पेन के बाहर का जो वायुमंडलीय दाब होता है वो उसके समान नहीं होता है, उसके अनुकूल नहीं होता है। चलिए अगला प्रश्न, हवा के वेग को मापने के यंत्र को कहा जाता है? Instrument for measuring wind velocity is called. तो हवा के वेग को मापने वाले यंत्र को क्या बोलेंगे? ऑप्शन है आपके कूलम्ब मीटर, एनीमोमीटर, साइनोमीटर या कोनोमीटर। तो इसको एनीमोमीटर कहते हैं। ओके, क्या बोलते हैं? एनीमोमीटर। चलिए अगला प्रश्न है आपके सामने, प्रथम भारतीय मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? Was the first Indian chief election commissioner. तो प्रथम भारतीय मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? मोरारजी देसाई, सुकुमार सेन, जवा सरदार पटेल, वी एस रमा देवी। बताइए। ये थे सुकुमार सेन जी। कौन थे friends? Sukumar Sen. Option second is the right answer. अगला प्रश्न है, फिल मिकेल्सन कौन सा अंतर्राष्ट्रीय खेल खेलते हैं? तो फिल मिकेल्सन जी का संबंध किस खेल से? गोल्फ, बेसबॉल, बास्केटबॉल, मुक्केबाजी। ये गोल्फ से संबंधित है। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, द व्हाइट टाइगर के लेखक कौन है? Who is the author of the book the white tiger? तो मनीष त्रिपाठी, अरविंद अडीगा, अरविंद जोशी, विजय कोल्हरे लोहकरे। तो द व्हाइट टाइगर के लेखक कौन है बताइए?
ये अरविंद अडिगा हैं। कौन है? अरविंद अडिगा। ओके, चलिए।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी एक सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है? Which of the following is a server side scripting language? आपके ऑप्शन हैं H T M L, D H T M L, JavaScript या पी एच पी। बताइए तो इनमें से कौन सी एक सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा डी, ठीक है, H T M L, hyper text markup language. Option first इनका भी आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। तो एच टी एम एल एक सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज होती है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, वैक्यूम फ्लास्क का आविष्कार किसने किया था? Who invented vacuum flask? बताइए वैक्यूम फ्लास्क का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन है आपके Charles Babbage, Alexander Fleming, Gregory Pincus या जेम्स डेवर। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर हमारा फोर, जेम्स डेवर, बिल्कुल सही आंसर है। तो वैक्यूम फ्लास्क का आविष्कार जेम्स डेवर द्वारा किया गया था। ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, जेम्स डेवर, ये हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, मायोपिया आंखों का दोष है जिसे भी कहा जाता है। Myopia is a defect of eyes which is also known as. तो मायोपिया आंखों का दोष है, तो मायोपिया को और किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन है आपके दूरदृष्टि दोष, नेक्स्ट ऑप्शन निकट दृष्टि दोष, नेक्स्ट ऑप्शन एस्टिग्मेटिज्म या रतौंधी। बताइए मायोपिया को और किस नाम से जाना जाता है, फटाफट से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आप चुने हैं ऑप्शन सेकंड <clears throat> निकट दृष्टि दोष, बिल्कुल सही आंसर है। तो मायोपिया को निकट दृष्टि दोष के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर? ऐसे में अगर आप अपना आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड चुने हैं तो ये सही आंसर है आपके लिए। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपके सामने, हरित क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? Who is known as the father of green revolution? तो हरित क्रांति के जनक के रूप में किसको जानते हैं? आपके ऑप्शन है doctor Robert Nucleus, next option doctor Ian Wilmut, doctor N E Borlaug, doctor J C Bose. आसान क्वेश्चन है, हरित क्रांति के जनक के रूप में किनको जानते हैं? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option three, option three doctor Norman E Borlaug. ठीक है, ठीक है, एन ई बोरलॉग यानी कि नॉर्मन ई बोरलॉग। क्लियर? तो ऐसे में अगर आप अपना आंसर ऑप्शन थर्ड चुने हुए हैं तो ये आपका बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, पैराटिगीज का वैज्ञानिक नाम है। इन पैराटिगीज जो है किसका वैज्ञानिक नाम है बताइए। ऑप्शन है आपके तेंदुआ, बाघ, व्हेल, बकरी। वेरी इजी क्वेश्चन, तो पैराटिगीज किसका वैज्ञानिक नाम है?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, बाघ। क्लियर, पैराटिगीज बाघ का वैज्ञानिक नाम होता है। ओके, जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पैराटिगीज बाघ का रासायन सॉरी वैज्ञानिक नाम होता है। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है घास। तो घास को भी कहा जाता है, बताइए घास को और किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन है आपके अतिशीत द्रव्य, नेक्स्ट ऑप्शन सुपर द्रव्य, आदर्श द्रव्य या आश्रित द्रव्य। बताइए घास, घास को और किस नाम से जानते हैं, फटाफट से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अतिशीत द्रव्य। क्लियर, तो अतिशीत द्रव्य घास को बोलते हैं। ऑप्शन फर्स्ट इनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अतिशीत द्रव्य। चलिए अगला प्रश्न है, पैटेन के सकारात्मक संरचनात्मक समावयवी होते हैं। तो पैटेन के कितने संरचनात्मक समावयवी होते हैं बताइए। ऑप्शन हैं आपके एक, दो, तीन या चार। चलिए पैटर्न के तीन संरचनात्मक समावयवी होते हैं। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। क्लियर, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, द्रविड़ पद्धति के मंदिर के वास्तुशास्त्र का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा होता है? Which is representative of Dravid type of temple architecture. प्रश्न दोबारा पढ़ लीजिए कि द्रविड़ पद्धति के मंदिर के वास्तुशास्त्र का जो प्रतिनिधित्व है किसके द्वारा होता है? ऑप्शन है आपके विमान, शिखर, मंडप या गोपुरम। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर, गोपुरम। किसके द्वारा होता है? ये गोपुरम के द्वारा होता है। क्लियर, ऐसे में हमारा right answer friends option number four हो जाएगा आंसर के लिए। ठीक है, गोपुरम इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कुड। कुड डैश का लोक नृत्य है। कुड कहाँ का लोक नृत्य है? आपके ऑप्शन है केरल, आंध्र प्रदेश, जम्मू और कश्मीर या महाराष्ट्र। बताइए कुड, कुड कहाँ का लोक नृत्य है बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, जम्मू और कश्मीर। क्लियर, तो कुड जो है जम्मू कश्मीर का लोक नृत्य है। ठीक है, तो ऐसे में अगर आप अपना आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड चुने हैं तो बिल्कुल सही आंसर है आपके लिए। क्लियर, चलिए तो कुड जम्मू कश्मीर का लोक नृत्य है। देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है आपके सामने, यदि कोई वस्तु किसी सतह पर फिसलती है तो उनके बीच गति का प्रतिरोध करने वाला बल कहलाता है। बताइए। If a body slides over a surface the force resisting the motion between them is called. अच्छा प्रश्न है, तो उस पर जो उस उनके बीच की गति का प्रतिरोध करने वाला जो बल होता है इसको क्या बोलते हैं? आपके ऑप्शंस हैं केंद्राभिमुखी बल, घर्षण, अपकेंद्री बल या जड़त्व। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर। ओके, तो इसको क्या बोलते हैं? इसको फ्रिक्शन बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? इसको फ्रिक्शन कहते हैं, इनर्शिया यानी फ्रिक्शन। सेकंड सही हो जाएगा, ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, यदि कोई वस्तु किसी सतह पर फिसलती है, चलिए ये तो हो चुका है, ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक सुविरही प्रवाह में तरल पदार्थ में हर बिंदु पर एक समान रहता है। In a streamline flow at a very point, at every point in a fluid remain same. एक सुविरही प्रवाह में तरल पदार्थ में हर एक बिंदु पर क्या समान रहता है? बल, दबाव, वेग या गति? बताइए। तो ये वेग समान रहता है, वेलोसिटी क्या समान रहता है? वेग समान रहता है। क्लियर? ऑप्शन थर्ड जिनका भी आंसर आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपके सामने, मसौदा आयोग ने भारतीय संविधान को किस भाषा में लिखा था? The drafting committee wrote the Indian constitution in which language? सबके सब आपके पूछे हुए प्रश्न ही हैं, बताइए। तो मसौदा आयोग ने भारतीय संविधान को किस भाषा में लिखा था? ऑप्शन है आपके हिंदी और अंग्रेजी। नेक्स्ट ऑप्शन सिर्फ अंग्रेजी, अंग्रेजी और उर्दू, या अंग्रेजी, हिंदी और उर्दू। बताइए मसौदा आयोग ने भारतीय संविधान को किस भाषा में लिखा था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा हिंदी और अंग्रेजी, यानी कि फर्स्ट अंग्रेजी और हिंदी में लिखा था। क्लियर? ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, बिमराऊ यानी बिमरू में एम किस राज्य को दर्शाता है? बताइए इसमें एम से क्या है? महाराष्ट्र, मणिपुर, मध्य प्रदेश या मिजोरम? बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखिए, एम का अर्थ इसमें मध्य प्रदेश से होता है। क्लियर? ऑप्शन थर्ड हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है, formula one Australian grand prix 2016 किसने जीती है? बताइए। Who has won the Formula One Australian Grand Prix 2016? Option है आपके Daniel Ricciardo, Lewis Hamilton, Nico Rosberg या सेबेस्टियन वेल। बताइए।
चलिए, तो ये निको सोरबर्ग ने जीता है, ठीक है, Nico Sorberg. Clear, option C हमारा इस क्वेश्चन में जिनका भी आंसर आया हुआ है वो सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न है, लाइनेस ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? What is mascot of lining. इसमें कुछ मिसप्रिंट है, इसका पूरा क्वेश्चन इस प्रकार से है कि लाइनस ऑपरेटिंग सिस्टम का मैस्कॉट क्या है, मतलब इसका लोगो क्या है। आपके ऑप्शन है बियर, पेंगुइन, लिगन या वेल। बताइए, तो ये जो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम इसका लोगो पूछा गया है, इसका लोगो क्या है? तो ये पेंगुइन है। क्या है? पेंगुइन। ऑप्शन सेकंड जिनका भी आंसर आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, डायनामाइट वॉज इन्वेंटेड बाय, बताइए कि डायनामाइट का आविष्कार किनके द्वारा किया गया? आपके ऑप्शंस हैं, चलिए, Jean Antoine, Alfred Nobel, Joseph Nicofer या नेल्सन। बताइए। तो आसान क्वेश्चन है कि डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबल द्वारा किया गया था। क्लियर, किनके द्वारा? तो अल्फ्रेड नोबल द्वारा डायनामाइट का आविष्कार किया गया था, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से इसको हटा दीजिए। अगला प्रश्न आपके सामने है, नाममात्र पैसे की आपूर्ति के विकास दर में हुई वृद्धि का परिणाम। बताइए, an increase in the growth rate of nominal money supply results in. तो नाममात्र पैसे की आपूर्ति में विकास दर में हुई वृद्धि का परिणाम क्या होता है? आपके ऑप्शन है मुद्रास्फीति कम दर, मुद्रास्फीति की उच्च दर, ब्याज की कम दर या सुधार में या मुद्रा में बढ़ोतरी। बताइए।
तो नाममात्र पैसे की आपूर्ति में विकास दर में हुई वृद्धि का परिणाम क्या होता है? तो ये होता है मुद्रा स्फीति की उच्च दर, higher rate in higher rate of inflation. Clear, option second जिनका भी आंसर आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, चमड़े की रंगाई के उद्योग में कार्य करने वाले कारीगर को यह बीमारी होने का खतरा होता है। बताइए, तो चमड़े की रंगाई वाले जो उद्योग में काम करने वाले लेबर होते हैं उनको किस बीमारी का खतरा होने के ज़्यादा चांस रहते हैं? आपके ऑप्शंस हैं दमा, हृदय रोग, त्वचा रोग या रक्त संबंधी रोग। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड, त्वचा रोग।
कौन सी है? त्वचा रोग। क्लियर? ऑप्शन थर्ड जिनका भी आंसर आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर है। ओके, चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है, स्पेलराइट का एक अयस्क खनिज, यानी स्पेलराइट जो है किसका एक अयस्क या खनिज है, बताइए। Sphalerite is an ore और मिनरल ऑफ, तो मर्क्यूरी, मॉल्बिडेनम, सिल्वर या जिंक। बताइए स्पेलराइट किसका अयस्क या खनिज है, बताइए फटाफट से। ऑप्शन फोर जिंक। ठीक है, तो स्पेलराइट किसका एक अयस्क या खनिज है? तो ये जिंक का अयस्क या खनिज होता है। ओके, ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फोर आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा एक नामित आतंकी संगठन है? Which of the following is a designated terror group? तो इनमें से कौन सा एक नामित आतंकी संगठन है? आपके ऑप्शंस हैं तहरीक ए तालिबान, तालिबान, नेक्स्ट ऑप्शन जमात उल फक्का फक्ता, जमात उल अहरार या तहरीक ए इस्लामियत। बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन थर्ड जमात उल अहरार। क्लियर, तो जमात उल अहरार जो है यह एक नामित आतंकी संगठन है। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसका किस निम्नलिखित में से डैश के प्रयोग के उत्पादन में रीडिंग करने में होता है। चलिए इसको हटा दीजिए, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है who built हवा महल, यानी कि हवा महल को किसने बनवाया। चलिए उसको बताइए फ्रेंड्स कि हवा महल को किसने बनवाया। मिसप्रिंट है यहाँ पे, तो हवा महल को किसने बनवाया था ये आपको बताना है। ऑप्शन आप देख के समझ जाएंगे इसका आंसर क्या होगा। ऑप्शन है आपके गुरु रामदास, महाराजा प्रताप सिंह, रविन्द्रनाथ टैगोर, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट यानी कि ब्रिटिश सरकार। बताइए तो हवा महल का निर्माण किसने कराया, बताइए फटाफट से। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number second Maharaja Pratap Singh. Okay, तो महाराजा प्रताप सिंह ने हवा महल का निर्माण कराया था, याद रखिएगा। क्लियर। चलिए जिनका भी आंसर ऑप्शन सेकंड आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। हम देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, Dandiya is a popular dance form of. तो डांडिया की, इन डांडिया डैश की एक लोकप्रिय, यानी कि आपको बताना डांडिया कहाँ का एक लोकप्रिय नृत्य है। आपके ऑप्शन है पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र या मध्य प्रदेश। चलिए बताइए डांडिया कहाँ का एक लोक नृत्य है। तो आसान क्वेश्चन है, खैर गुजरात का है। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, डांडिया कहाँ का है, गुजरात का लोक नृत्य है। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है the association of animals in which both the partners are benefited is known as. अच्छा फ्रेंड्स, आपको ये क्वेश्चन पूछा गया है कि name the association of animals in which the both the partners are benefit are known as. चलिए इसमें आपको ये पूछा गया कि जानवरों का वह संगठन कौन सा जिसमें दोनों भागीदार लाभान्वित होते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं। आपके ऑप्शंस हैं एमेलिज्म यानी कि सहजीविता, कम्युनलिज्म यानी कि परजीविता, कॉलोनी या म्यूटनिज्म यानी कि अन्योन्यवाद। बताइए। तो इसको म्यूटलिज्म के नाम से जानते हैं, इसमें दोनों बेनिफिटेड होते हैं। अगला प्रश्न फ्रेंड, मोनालिसा को पेंट किया गया था, बताइए। तो मोनालिसा इज पेंटेड ऑन, चलिए बताइए, पत्थर, लकड़ी, कागज या धातु चादर। तो मोनालिसा को कहाँ पे बनाया गया, यानी किस पे मोनालिसा की कृति बनी हुई है, आपको बताना है। पत्थर, लकड़ी, कागज या धातु की चादर, बताइए फटाफट से। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड, लकड़ी। ठीक है, तो मोनालिसा की पेंटिंग कहाँ पर बनी हुई है, ये लकड़ी पर बनी हुई है। क्लियर, जिनका भी answer friends option number second आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, चंद्रमा के अध्ययन को क्या कहा जाता है? What is the study of moon called? तो सिनोलॉजी, तो सिलिनोलॉजी, कॉस्मोलॉजी, हर्डोलॉजी या पैलेंटोलॉजी। तो चंद्रमा के अध्ययन को क्या बोलते हैं बताइए? सिलोनोलॉजी। क्या बोलते हैं? चंद्रमा के अध्ययन को सिलोनोलॉजी के नाम से जाना जाता है। क्लियर, अगर आपने अपना आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट चुना हुआ है, बिल्कुल सही आंसर है। चंद्रमा के अध्ययन को सिलोनोलॉजी के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। क्लियर, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न काफ़ी आसान है कि सबसे बड़े और सबसे गहरे महासागर का नाम क्या है? Which is the largest and deepest ocean named. सबसे बड़े और सबसे गहरे सागर का नाम बताइए क्या है। ऑप्शन है आपके आर्कटिक, प्रशांत, अटलांटिक या हिंद। बताइए।
Option second Prashant. Okay, सबसे बड़े और सबसे गहरे सागर का नाम क्या है? प्रशांत महासागर है ये। चलिए अगला प्रश्न, चाणक्य को डैश के नाम से भी जाना जाता था। तो चाणक्य को और किस नाम से जानते हैं? राजशेखर, तेजस्वी, कौटिल्य या वात्स्यायन? बताइए कि चाणक्य को अन्य किस नाम से जानते हैं, बताइए। चाणक्य को कौटिल्य के नाम से जानते थे। किसके नाम से? तो फ्रेंड चाणक्य को कौटिल्य के नाम से जाना जाता है। ओके, ऑप्शन थर्ड हमारा इस क्वेश्चन के लिए जिनका भी आंसर आया हुआ है वो फ्रेंड्स आपका इस क्वेश्चन में बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, देहरादून की राजधानी है। देहरादून किसकी राजधानी है? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा या Arunachal Pradesh? Dehradun is the capital of which city, बताइए। चलिए तो फ्रेंड्स देहरादून जो है उत्तराखंड की राजधानी है। कहाँ की है? देहरादून उत्तराखंड की राजधानी है। क्लियर? ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, गिर के जंगल डैश में स्थित हैं। The Gir forest is located in, बताइए तो गिर के जंगल कहाँ स्थित हैं? ऑप्शन है आपके केरल, गुजरात, जम्मू और कश्मीर या कर्नाटक। तो गिर के जंगल कहाँ है बताइए। तो गिर के जंगल कहाँ पे? गुजरात में है। ओके, जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। गिर के जंगल हो गया, कच्छ के रण है ना, तो बहुत पूछता है, गुजरात में ही है। ऑप्शन सेकंड जिनका भी आंसर आया हुआ है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, बाबर का जन्म वर्ष में हुआ था, बताइए बाबर का जन्म किस वर्ष में हुआ था? आपके ऑप्शंस हैं चौदह सौ तिरासी, पंद्रह सौ तिरासी, सोलह सौ तिरासी या सत्रह सौ तिरासी। बताइए बाबर का जन्म किस वर्ष हुआ, फटाफट से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फर्स्ट चौदह सौ तिरासी। ठीक है, फोर्टीन एटी थ्री। तो चौदह सौ तिरासी में बाबर का जन्म हुआ था, याद रखिएगा। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? Who was the first governor general of Bengal? मतलब बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? आपके ऑप्शंस हैं Lord William Bentinck, Sir William Denison, the Lord Napier, Warren Hastings. बताइए बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, बताइए। वेरी इजी क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर, इनका भी आंसर ऑप्शन फोर आया हुआ है, वो बिल्कुल सही आंसर है। तो सर वॉरेन हेस्टिंग्स जो थे ये बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे। क्लियर? ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फोर आया हुआ है वो फ्रेंड्स आपका इस क्वेश्चन में बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, वर्ष 2001 में मिसेज वर्ल्ड पुरस्कार को जीतने वाली प्रथम महिला कौन, प्रथम भारतीय कौन थी? Who was the first Indian to win Mrs World in 2017, so 2001, बताइए। तो वर्ष 2001 में मिसेज वर्ल्ड पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय कौन थी, बताएँ। ऑप्शंस दिए गए आपको, सोनाली बेटे, सोनाली बेंद्रे, रीता फारिया, लारा दत्ता या अदिति गोलवित्रिकार। बताइए गोलवित्रिकर, फटाफट से कमेंट करें। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर्थ, अदिति गोलवित्रिकर। ठीक है, अदिति गोलवित्रिकर जो थी ये मिसेज वर्ल्ड पुरस्कार को जीतने वाली प्रथम भारतीय थी। क्लियर? अगर आपने अपना आंसर ऑप्शन नंबर फोर चुना हुआ है तो ये आपका बिल्कुल सही आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, जवाहरलाल नेहरू का जन्म वर्ष में हुआ था। Jawaharlal Nehru was born in the year. चलिए फ्रेंड्स बताइए जवाहरलाल नेहरू का जन्म किस वर्ष हुआ था? आपके ऑप्शंस हैं सत्रह सौ नवासी, अठारह सौ उनतालीस, अठारह सौ उन्नासी या उन्नीस सौ उनतालीस। बताइए जवाहरलाल नेहरू का जन्म किस वर्ष हुआ? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थर्ड, 1889। क्लियर? चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी को, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जी का जन्म हुआ था। अगर आपने अपना आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड चुना हुआ है तो ये आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, 2020 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन स्थल क्या था? What was the venue of 2020 summer Olympics? 2020 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन स्थल क्या था बताइए। आपके ऑप्शंस हैं टोक्यो, सियोल, दुबई या सिंगापुर। बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट, टोक्यो। कहाँ पर हुए? टोक्यो में हुए थे। क्लियर? ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, रेडियो कार्बन डेटिंग तकनीक का उपयोग किस लिए किया जाता है? रेडियो कार्बन डेटिंग तकनीक का उपयोग किसके लिए करते हैं बताइए। ऑप्शन है आपके मिट्टी के संदूषण का अनुमान लगाने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन फॉसिल्स में पानी की मात्रा का अनुमान लगाने के लिए, नेक्स्ट ऑप्शन फॉसिल्स की उम्र का अनुमान लगाने के लिए, ये मिट्टी की गुणवत्ता का अनुमान लगाने के लिए। मेरे प्यारे दोस्तों बताइए रेडियो कार्बन डेटिंग तकनीक का यूज़ किस लिए किया जाता है? चलिए डियर फ्रेंड्स, अगर हम बात करें आपके इस क्वेश्चन के आंसर की, तो जिनका भी आंसर आ रहा है फॉसिल्स की उम्र का अनुमान लगाने के लिए, ठीक है, तो फॉसिल्स की अनुमान, उम्र का अनुमान लगाने के लिए radio dating carbon, radio carbon dating तकनीक का यूज़ किया जाता है। ओके, तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। क्लियर? चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, किसी वस्तु में उत्पन्न हुआ दबाव उस पर लागू किए गए दबाव के सीधे समानुपाती होता है, इसे कहते हैं the strain produced in a body is directly proportional to the stress applied on it is called. बताइए, तो किसी वस्तु के, किसी वस्तु में उत्पन्न हुआ दबाव उस वस्तु पर लागू किए गए दबाव के सीधे समानुपाती होता है, इसको क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है डॉलर का नियम, हुक का नियम, मिलर का नियम या केपलर का नियम। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड, हुक का नियम। क्या बोलते हैं इसको? तो फ्रेंड्स इसको हुक का नियम कहते हैं। क्लियर फ्रेंड्स, ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, कौन सा अनुच्छेद राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने हेतु निर्दिष्ट करता है? Which article specifies imposition of president's rule in the state? तो कौन सा अनुच्छेद राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने हेतु निर्दिष्ट करता है? आपके ऑप्शन है अनुच्छेद 356, अनुच्छेद 343, अनुच्छेद इक्यावन ए या अनुच्छेद 80। तो कौन सा अनुच्छेद राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने हेतु निर्दिष्ट करता है बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा ए, अनुच्छेद 356। क्लियर फ्रेंड्स, ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो अनुच्छेद 356 ये है। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन योजना आयोग का अध्यक्ष भी होता है? Who among the following is also the chairman of planning commission? तो इनमें से योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? आपके ऑप्शन सुरक्षा मंत्री, अटॉर्नी जनरल, प्रधानमंत्री या वित्त मंत्री। तो इनमें से योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है बताइए। ऑप्शन थर्ड प्रधानमंत्री। क्लियर? तो फ्रेंड्स जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री जो है ये योजना आयोग का अध्यक्ष होता है। क्लियर? जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारत की पहली शतरंज ग्रैंड मास्टर बताइए। The first world, the first women chess grand master of India is. तो भारत की पहली महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन है? आपके ऑप्शंस हैं S Vijayalakshmi, next option Tania Sachdev, Harika Dronavalli या ऋचा पुजारी। तो भारत की पहली शतरंज महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन है बताइए। ऑप्शन फर्स्ट एस विजयलक्ष्मी। कौन है? यह एस विजयलक्ष्मी है। क्लियर? ऑप्शन फर्स्ट हमारा इस क्वेश्चन के लिए साथियों बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न, रोमियो और जूलियट किसने लिखा था? Who wrote Romeo and Juliet? आपके ऑप्शन है Jane Austen, Mark Twain, Toni Morrison या विलियम शेक्सपियर। तो रोमियो और जूलियट ये किसने लिखा बताइए। तो रोमियो और जूलियट ये विलियम शेक्सपियर ने लिखा था। क्लियर फ्रेंड्स, किन्होंने लिखा था? तो इसको विलियम शेक्सपियर द्वारा लिखा गया है। जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर आया हुआ है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए मेरे प्यारे दोस्तों हम ले चलते हैं आपको आगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कंप्यूटर की कौन सी कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी है? Which of the following is the volatile memory of computer? तो कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी कौन सी है? आपके ऑप्शन हैं secondary memory, cache memory, RAM या रोम। तो कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी कौन सी है बताइए आप लोग।
रैम। ओके, तो रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो रैम होती है कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी है। क्लियर? जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, मेमोरी कितने प्रकार की होती है? मेमोरी दो प्रकार की होती है, ठीक है, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी। क्लियर? रैम को प्राइमरी मेमोरी भी बोलते हैं, हिंदी में प्राथमिक मेमोरी भी बोलते हैं, इसके अलावा वोलेटाइल मेमोरी भी बोलते हैं। ओके, मेन मेमोरी भी कहा जाता है। ओके, तो ऐसे में जिनका भी answer friends option number third आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, डाक मीटर का डैश द्वारा आविष्कार किया गया था। अरे postage meter was invented by, तो Fyodor Pirotsky, Arthur Pitney, Fritz Pfleumer, Stephen Perry. तो डाक मीटर का आविष्कार किनके द्वारा किया गया, फटाफट से बताइए। चलिए ऑप्शन सेकंड आर्थर पिटनी, ठीक है, तो डाक मीटर का आविष्कार आर्थर पिटनी द्वारा किया गया था। क्लियर? ऐसे में जिनका भी आंसर साथियों ऑप्शन सेकंड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो डाक मीटर का आविष्कार आर्थर पिटनी द्वारा किया गया, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न, रिंगवार्म नामक बीमारी डैश के कारण होती है।
The ringworm is a disease caused by, तो रिंगवॉर्म नामक बीमारी किसके कारण होती है?
ऑप्शन है आपके कवक, बैक्टीरिया, वायरस या मक्खियां। बताइए फ्रेंड्स, रिंगवार्म नामक जो बीमारी है ये किसके कारण से होती है, फटाफट से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फर्स्ट, कवक। क्लियर? तो रिंगवॉर्म नामक जो बीमारी है ये कवक के द्वारा होती है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो रिंगवॉर्म बीमारी कवक के द्वारा होती है। चलिए अगला प्रश्न है, मैग्नीफेरा इंडिका किसका वैज्ञानिक नाम है? आसान प्रश्न बताइए, Mangifera indica is a scientific name of, तो अमरूद, आम, आंवला, कटहल। बताइए, तो मैग्नीफेरा इंडिका ये किसका वैज्ञानिक नाम है बताइए। तो मैग्नीफेरा इंडिका ये आम का वैज्ञानिक नाम है, ओके, मैंगो का। ऑप्शन सेकंड जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। तो मैग्नीफेरा इंडिका ये आम का वैज्ञानिक नाम है, याद रखेंगे। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, केकड़े प्रजाति के अंतर्गत आते हैं। तो केकड़े जो है किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं? आपके ऑप्शन है साथियों मोलस्का, नोडेरिया, ऑर्थोपोडा या प्लेटी हेमिस्पेंस। बताइए तो केकड़े किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं, फटाफट से बताइए।
तो ये प्लेटी हेलमिन स्पेंस, ठीक है ना, तो प्लेटी हेलमिन पेस के अंतर्गत आते हैं कौन? केकड़े, जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर आया हुआ है, वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, आधुनिक आवर्त सारणी का आविष्कार किसने किया था? Who invented the modern periodic table? तो फैराडे, मेंडलीव, न्यूटन या गोर। बताइए फ्रेंड्स कि आधुनिक आवर्त सारणी का आविष्कार किसने किया था, फटाफट से बताइए। चलिए, तो आधुनिक आवर्त सारणी का आविष्कार किसने किया था? मेंडलीफ ने किया था, ठीक है, मेंडलीफ ऑप्शन सेकंड जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स अगला प्रश्न। अगला प्रश्न संभारकों में होता है, आइसोबार्स हैव। बताइए फ्रेंड्स संभारकों में क्या होता है? आपके ऑप्शन है समान भार संख्याएं किंतु भिन्न परमाणु संख्याएं, समान भार संख्याएं किंतु समान परमाणु संख्याएं, समान भार और परमाणु संख्याएं, विभिन्न भार एवं परमाणु संख्याएं। तो संभारकों में क्या होता है बताइए। तो समान भार संख्याएं किंतु विभिन्न परमाणु संख्याएं होती हैं। तो ऐसे में जिनका भी answer friends option number first आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न, प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर डैश में स्थित है। The famous Brihadeeswara temple is located in. Option हैं आपके मदुराई, तंजावुर, कांचीपुरम या रामेश्वरम। बताइए फ्रेंड्स प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका option number second Thanjavur. Clear? तो बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो तंजावुर में स्थित है, ठीक है। जिनका भी answer friends option number second आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, मैथिली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? The Maithili is a primarily spoken in which state? तो मैथिली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? ऑप्शन हैं आपके बिहार, असम, पश्चिम बंगाल या मेघालय। बताइए फ्रेंड्स मैथिली भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है?
तो मैथिली भाषा मुख्य रूप से बिहार में बोली जाती है। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है, Bihar is the right answer. चलिए अगला प्रश्न है, बिट्स का एक समूह डैश से बनता है। तो कि चार बिट्स का एक समूह किससे बनता है बताइए। Group of four bits form of, चार बिट्स मिलकर क्या बनाते हैं? एक बाइट, एक निबल, गीगाबाइट या टेराबाइट। अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बताइए कि बिट्स का एक समूह मिलकर क्या बनाता है, फटाफट से बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number second, nibble. Clear. तो बिट्स का एक समूह मिलकर क्या बनाता है, इसको निबल बनाता है। ओके, जिनका भी answer friends option number second आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, वायु दाब लेखी यानी कि बैरोग्राफ द्वारा, बैरोग्राफ का डैश द्वारा आविष्कार किया गया था। तो वायु दाब लेखी या बैरोग्राफ, इसका आविष्कार किसने किया? ऑप्शन है आपके लुसिया विदी, जॉन मेन, जॉन वेन, थियोलिफ, थियोफिलस वॉन कर्नेल या लिविस उरी। बताइए तो वायुदाब लेखी यानी कि बैरोमीटर का आविष्कार किसने किया, फटाफट से बताइए। तो लूसियन विदी ने किया था। ओके, जिनका भी answer friends option number first आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो लूसियन विदी ने किया था बैरोग्राफ का आविष्कार। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, मधुमेह होने का कारण है, डायबिटीज इज कॉज्ड बाय। बताइए फ्रेंड्स मधुमेह किसके कारण से होता है? आपके ऑप्शन है इंसुलिन की बहुलता, नेक्स्ट ऑप्शन इंसुलिन का कम उत्पादन, यकृत के कार्य में गड़बड़ी होना या बिलीरुबिन का उच्चतर उत्पादन। बताइए इनमें से होती है मधुमेह किस कारण से होता है फ्रेंड्स, फटाफट से कमेंट करेंगे बताइए। जब इंसुलिन का कम उत्पादन होता है तब मधुमेह होता है। ठीक है, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिए माय डियर फ्रेंड्स हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, टेक्टोना पैंडिक्स लिन का वैज्ञानिक नाम है। तो टेक्टोना ग्रैंडिस लिन ये किसका वैज्ञानिक नाम है बताइए। ऑप्शन है आपके अमरूद, सागौन, आंवला या सागौन, बताइए। तो टेक्टोना पैन ग्रैंडिक्स लिन ये किसका वैज्ञानिक नाम है बताइए। तो फ्रेंड्स ये टीक यानी कि सागौन का ये वैज्ञानिक नाम होता है। ओके, अगर आपने अपना आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड चुना हुआ है तो डियर फ्रेंड्स <clears throat> ये आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए तो ले चलते हैं आपको हम आगे इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सी एनिमोन्स किस फिलियम, यस, तो किस संघ से संबंधित हैं बताइए। तो सी एनिमल्स जो है किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं? आपके ऑप्शन हैं Arthropoda, next option Cnidaria, Porifera या मोलस्क। तो सी एनिमोन्स किसके अंतर्गत आते हैं बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number second Cnidaria. Okay, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर, निडेरिया। चलिए my dear friends, अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के फटाफट से अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, पृथ्वी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी बात गलत है? Which among the following is false about earth. बताइए फ्रेंड्स कि पृथ्वी के बारे में कौन सी बात हमारी असत्य है? आपके ऑप्शन से यह सबसे घना ग्रह है, यह पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है, इसे साल भी कहा जाता है, इसे इसे रेड प्लैनेट, इसे लाल ग्रह भी कहा जाता है, यह यह सूर्य से तीसरा ग्रह है। तो इनमें से बताइए फ्रेंड्स कि पृथ्वी के बारे में कौन सी गलत बात है, कौन सा कथन असत्य है? आसान क्वेश्चन है, देखिए it is also known as red planet, यानी कि इसको लाल ग्रह भी कहा जाता है। तो ये कथन हमारा पृथ्वी के बारे में असत्य दिया गया है, ठीक है। इस क्वेश्चन का right answer friends option number third, जिनका भी आंसर आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है, कि इसको लाल ग्रह भी कहा जाता है। ये कस-, ये कथन हमारा पृथ्वी के संबंध में असत्य है। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, एक रंग रंग भेद विरोधी कार्यकर्ता, एंटी अपार्थीड एक्टिविटिस्ट। तो इसमें कुछ क्वेश्चन में मिसप्रिंट है, एक रंग विरोधी कार्यकर्ता, तो इसको देखिए जो नेल्सन मंडेला जी थे एक रंग विरोधी कार्यकर्ता कार्यकर्ता थे, ठीक है। तो एक रंग विरोधी कार्यकर्ता इनमें से कौन है? तो नेल्सन मंडेला जी हैं, और इनको जो है दक्षिण अफ्रीका द्वारा उन्नीस सौ बासठ में 27 वर्षों के लिए जो है कारावास में रखा गया था, ठीक है, नेल्सन मंडेला जी को। तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, चांद बीबी डैश की शासक थी। Chand Bibi was the ruler of, तो अहमदनगर, बीजापुर, सतारा या गोलकोंडा। बताइए फ्रेंड्स कि चांद बीबी कहाँ की शासिका थी? अहमदनगर। ओके, तो चांद बीबी अहमदनगर की शासिका थी। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चांद बीबी अहमदनगर की शासक थी। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। देखिए पुरस्कार हो गया, किताबें हो गई, नियुक्तियां हो गई, और मैंने करंट अफेयर वाली क्लास में इन सब टाइप के क्वेश्चंस को डिस्कस किया हुआ है, तो आप उस क्लासेस को ज़रूर देखिए। अगला प्रश्न, सर्वश्रेष्ठ निर्देशन के लिए वर्ष 2016 का ऑस्कर विजेता है। तो वर्ष 2016 में ऑस्कर किसको मिला था? आपके ऑप्शंस है एलेजानो जी इनारेट, अदकम मैके, जॉर्ज मिलर या टॉम मैककार्वे, मतलब ये टॉम मैकार्थे। बताइए। Option first Alejandro G Inarritu, clear. Option first जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऋणायन होगा? Which among the following is will be a negation. बताइए तो इनमें से कौन एक ऋणायन होगा?
आपके ऑप्शंस हैं, यदि उसमें प्रोटॉन से अधिक इलेक्ट्रॉन्स होंगे। नेक्स्ट ऑप्शन, यदि उसमें न्यूट्रॉन से अधिक इलेक्ट्रॉन्स होंगे, यदि उसमें इलेक्ट्रॉन से अधिक प्रोटॉन्स होंगे, या यदि उसमें न्यूट्रॉन से अधिक प्रोटॉन्स होंगे, तो ऋणायन कौन होगा बताइए। यदि उसमें प्रोटॉन से अधिक न्यूट्रॉन होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, यदि इसमें प्रोटॉन से अधिक इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो इसको ऋणायन कहते हैं। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, धातुएं विद्युत का वाहन क्यों करती हैं? वाई मेटल्स कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। तो धातुएं विद्युत का वाहन क्यों करती हैं बताइए। आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, कम गलनांक के कारण, नेक्स्ट ऑप्शन उच्च तनन सामर्थ्य के कारण, मुक्त इलेक्ट्रॉन्स के कारण, या उच्च परमाणु घनत्व के कारण। बताइए धातुएं विद्युत का वहन क्यों करती हैं साथियों, बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड, मुक्त इलेक्ट्रॉन्स के कारण। क्लियर? तो मुक्त इलेक्ट्रॉन्स के कारण जो धातुएं होती हैं वे विद्युत का वहन करती हैं। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, मुक्त इलेक्ट्रॉन्स के कारण। चलिए अगला प्रश्न, राज्यसभा का सदस्य होने के लिए किसी भी व्यक्ति की उम्र कम से कम डैश वर्ष होनी चाहिए। To become a member of Rajya Sabha a person should be at least. तो राज्यसभा का सदस्य होने के लिए व्यक्ति की उम्र कम से कम कितने वर्ष होनी चाहिए? अठारह, तीस, छत्तीस या चौबीस? बताइए। चलिए, तो राज्यसभा का अगर मेंबर बनना है तो जो व्यक्ति की उम्र है ये कम से कम तीस वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। तो उसको कम से कम तीस वर्ष का होना जरूरी होता है। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में फ्रेंड्स, जिनका भी आंसर आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। क्लियर? चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? How many schedules does the Indian constitution have? तो भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं बताइए? छः, बारह, अठारह, चौबीस। बताइए भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं, फटाफट से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सेकंड, बारह। कितनी है? बारह है। क्लियर? जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? When is the international Olympic day observed? बताइए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाते हैं? आपके ऑप्शन है सोलह अगस्त, दो फरवरी, अठारह दिसंबर या तेईस जून। बताइए, पूछा क्या था क्वेश्चन। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर, तेईस जून। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस तेईस जून को मनाते हैं। ओके, जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फोर आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, years twelve years a slave नामक प्रसिद्ध किताब के लेखक कौन है? बताइए। तो ट्वेल्व इयर्स अ स्लेव इस पुस्तक के लेखक कौन है? आपके ऑप्शंस हैं Chetan Bhagat, Nelson Mandela, Soman sorry Solomon Northup Pirates या मोरारजी देसाई। तो ट्वेल्व इयर्स अ स्लेव नामक प्रसिद्ध किताब के लेखक कौन है बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा friends option number third, Solomon Northup Peretz. ठीक, Solomon Northup Peretz. Clear, option third जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, कौन सा नियम यह कहता है कि बुरा पैसा संचरण में अच्छा पैसा बाहर करता है? अच्छा प्रश्न है। Which law states that bad money derives good money out of circulation? तो कौन सा नियम यह कहता है कि बुरा पैसा संचरण में अच्छा पैसा बाहर करता है? ऑप्शन है आपके नसरका का नियम, राम का नियम, शम का नियम, ग्रेशम का नियम या यन का नियम। बताइए तो कौन सा नियम यह कहता है कि बुरा पैसा संचरण में अच्छा पैसा बाहर करता है? बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, ग्रेशम का नियम। ओके, तो कौन है? तो ग्रेशम का नियम ये कहता है। ओके, जिनका भी answer friends option number third आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, सीएफसी के उत्पादन को बढ़ाने के लिए एक प्रोटोकॉल है, उसे किस नाम से जाना जाता है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के उत्पादन को कम घटाने के लिए, रिड्यूस घटाने के लिए जिस प्रोटोकॉल का यूज़ करते हैं उसको क्या बोलते हैं, उसका नाम क्या है? आपके option C F S C protocol, I R protocol, Montreal protocol. बताइए फ्रेंड्स, इसको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के नाम से जानते हैं। किस नाम से? तो इसको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के नाम से जाना जाता है। क्लियर, ऑप्शन सी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, मैलकाइट इज एन ओर और मिनरल ऑफ। तो मार्काइट किसका एक अयस्क या खनिज है? ऑप्शन आपके लेड, मैंगनीज, मरकरी या तांबा। बताइए। कॉपर। ऑप्शन फोर कॉपर। तो मार्काइट किसका एक अयस्क या खनिज है? कॉपर का होता है। ओके, ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अगला प्रश्न, पुणे कभी भी राजधानी के रूप में जाना जाता था। तो पुणे जो है कभी किनकी राजधानी के रूप में जान, जाना जाता था? देखिए पुणे को फ्रेंड्स कभी पेशवाओं की राजधानी के रूप में जानते थे, इसमें ऑप्शन नहीं है आपका। तो पुणे को पेशवा की राजधानी के रूप में कभी जाना जाता था। क्लियर, इसको आप याद रखिएगा। ओके, चलिए माय डियर फ्रेंड्स हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के फटाफट से अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न, विश्व में कुल देशों की संख्या क्या है? वेरी इजी क्वेश्चन। तो विश्व में कुल कितने देश हैं? 125, 165, 255, 195। बताइए फ्रेंड्स, विश्व में कुल देशों की संख्या क्या है? विश्व में कुल एक सौ पंचानवे देश हैं, 195 कंट्रीज। क्लियर फ्रेंड्स, विश्व में कुल एक सौ पंचानवे देश हैं। ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आ रहा है वो फ्रेंड्स हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। विश्व में कुल एक सौ पंचानवे देश हैं, ये आप याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन किसी परमाणु के केंद्रक के अंदर स्थित होते हैं? Which among the following is present inside the nucleus of an atom? तो कौन किसी परमाणु के केंद्रक के अंदर स्थित होते हैं बताइए। आपके ऑप्शन है प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स, न्यूट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स। बताइए। तो ये प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स होते हैं, ऑप्शन फर्स्ट। क्लियर, तो ये प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स होते हैं। चलिए अगला प्रश्न, बेकिंग सोडा क्या होता है? What is baking soda बताइए। आपके ऑप्शन है aluminium bicarbonate, sodium isolate, sodium bicarbonate, ये एल्यूमिनियम सल्फेट। बताइए फ्रेंड्स, बेकिंग सोडा क्या होता है? ये होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। क्लियर, तो बेकिंग सोडा फ्रेंड्स क्या होता है? सोडियम बाइकार्बोनेट जो होता है इसको बेकिंग सोडा कहते हैं। ओके, जिनका भी answer friends option number third आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, एलिफेंटा की गुफाएं डैश में हैं। एलिफेंटा केव्स इज इन, बताइए एलिफेंटा की गुफाएं किसमें हैं, कहाँ हैं? आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, ओडिशा, राजस्थान या सिक्किम। बताइए एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ हैं, फटाइए फटाफट से। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट, महाराष्ट्र। चलिए, तो एलिफेंटा की गुफाएं किसमें है? तो महाराष्ट्र में है। ठीक है, जिनका भी answer friends option number first आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। क्लियर, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा उत्तर भारत का एक शास्त्रीय नृत्य है? Which of the following is a classical dance from North India? तो कौन सा एक उत्तर भारत का शासकीय नृत्य है? आपके ऑप्शन है भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथक या कथकली। बताइए तो कौन सा भारत, उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है बताइए।
Kathak, option third. Clear friends? Kathak जो है उत्तर भारत का एक शास्त्रीय नृत्य है, याद रखिएगा। Option third is the right answer. चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा तत्व कमरे के तापमान पर द्रव के रूप में होता है? फास्फोरस, पारा, सोडियम, एल्यूमिनियम। बताइए तो कौन सा तत्व कमरे के तापमान पर द्रव के रूप में होता है? ये मरकरी, पारा, ऑप्शन सेकंड। चलिए अगला प्रश्न, कौन सा राज्य हरियाणा के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता? Which state does not share a common border with Haryana? तो हरियाणा के साथ कौन अपनी सीमा साझा नहीं करता है, बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है, ओके। चलिए तो ऑप्शन थर्ड इसमें सही हो जाएगा हमारा। चलिए फ्रेंड, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों का प्रारंभ कब किया गया था बताइए? 1973, 1980, 1987 या 1994? मेरे प्यारे दोस्तों बताइए, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों का शुरुआत कब हुआ? तो 1973 में किया गया था। ऑप्शन फर्स्ट हमारा सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, पौधे प्रोटीन संश्लेषण कहाँ से करते हैं? Where do plant synthesize protein? तो पौधे प्रोटीन संश्लेषण कहाँ से करते हैं? वसा, एसिड, शक्कर, अमीनो अम्ल, स्टार्च। बताइए। ये अमीनो एसिड से करते हैं। कहाँ से करते हैं फ्रेंड्स? अमीनो एसिड से। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कौन सा अगला प्रश्न, मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा सोचने, बुद्धिमानी, याददाश्त और सीखने की क्षमता जैसी क्रियाओं को प्रेरित करता है? इसका आंसर अपने होमवर्क में दीजिएगा आप लोग। Which part of the brain responsible for triggering actions like thinking, intelligence? Option है आपके डायन सॉरी डायएनसेफेलॉन, हाइपोथैलेमस, सेरेब्रम या कॉन्ट्रल। इसका आंसर अपने होमवर्क पे करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में इतना ही रखते हैं। ओके, आज की इस क्लास में इतना ही। आशा करेंगे आपकी जो क्लास है आपको फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी लगी होगी। ठीक है, चलिए तो आज की इस क्लास में इतना ही। जो लोग क्लास में अभी आए हुए हैं सब लोग क्लास को अपने स्टार्टिंग जरूर देखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं। चलिए इसके अलावा फ्रेंड्स, जिन भी लोगों ने क्लास को लाइक नहीं किया क्लास को लाइक कर दें। जिन भी लोगों ने साथियों क्लास को अपने शेयर नहीं किया है वो सब लोग क्लास को अपने शेयर भी कर दें। ओके, सब लोग क्लास को फ्रेंड्स लाइक और शेयर फटाफट से कर दीजिए। चलिए तो मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ फ्रेंड्स आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, तो तब तक के लिए मेरे दोस्तों आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, पढ़ाई करते रहें। Take care friends, bye bye.